नमस्कार, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है Bihar अड्डा में। आप सभी बच्चे होंगे तैयार, मुझे पता है एकदम तैयार होके आज आप आए होंगे, क्योंकि आज हम सौ प्रश्न करने वाले हैं, सौ प्रश्न रैपिड फायर में। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैंने वो सारे प्रश्न समाहित करने की कोशिश की है जो परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, है ना। तो बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए पीपीटी बनाई है आज मैंने, बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए प्रश्न तैयार किए हैं। पूरे आठ घंटे लगे मुझे एक एक प्रश्न को समाहित करने में। तो आप सभी लोग इस बात का मान रखते हुए एक बार आराम से आलती पालती मार करके बैठ जाइए कॉपी और पेन लेके, ताकि आज हम जो भी चीज़ें करने वाले हैं वो सारे आप कॉपी में नोट करते चलें। हालांकि पीडीएफ तो आपको मिलेगी, लेकिन फिर भी आ, और एक चीज़ और मैं पहले ही बता दे रही हूँ, अभी क्लास शुरू नहीं हुई है, शुरू होने से पहले ही मैं ये बात कह रही हूँ कि आप सभी साथियों को, जितने भी साथी आप यहाँ आज हैं, अभी हैं, और जितने साथी अभी हमसे जुड़ने वाले हैं, उन सभी के लिए मेरी प्रार्थना है कि कोई भी बालक बीच में, कोई भी साथी बीच में अनर्गल प्रश्न ना पूछे। अंत में आप सभी लोगों को मौका दूंगी प्रश्न पूछने का। अभी आप लोगों को करने हैं प्रश्न, हम लोगों को सौ प्रश्न निपटाने हैं आज। रैपिड फायर होगा, मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस को इलेबोरेट नहीं करूंगी, कोशिश करूंगी समेटने की, है ना। तो सौ प्रश्न करने में हमें समय लगेगा, इसलिए मेरी आप सभी से विनती है कि कोई भी साथी समय की बर्बादी ना करे, ना अपनी ना अपने साथियों की, है ना। बाकी तो आप सभी समझदार हैं। तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों के लिए आज ये सौ प्रश्न जो तैयार किए हैं वो सारे प्रश्न अच्छे से हो जाएं। आप सभी के जितने भी इससे अलग प्रश्न हैं वो सारे प्रश्नों के उत्तर मैं अंत में दूंगी, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं अभी सेशन को। आप सभी का स्वागत है। मैं बार बार तो अब नहीं कहूंगी, आ, सीधा आ जाते हैं हम लोग। एक मिनट रुकिएगा ना, एक मिनट रुकिएगा सभी लोग। हाँ चलिए, एक मिनट दीजिएगा मुझे बस ना, बस एक मिनट का समय चाहिए होगा मुझे आपसे। ये ओपन क्यों नहीं हो रहा है?
यस, चलिए हमारी पीपीटी ओपन हो गई है तो हम शुरू कर लेते हैं क्लास को, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं आगे और हम करेंगे प्रश्न का अभ्यास सीधा का सीधा शुरू, ठीक है। बहुत ज़्यादा बात को ना इधर उधर घुमाते हुए हम पहले प्रश्न पे आते हैं सीधा सीधा। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, संगीत में आधार स्वर किसे कहा जाता है? सा, म, प, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे, क्या हो जाएगा। संगीत में आधार स्वर किसे कहते हैं? सा, मा, प अथवा इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए सभी लोग, क्या हो जाएगा उत्तर। संगीत में आधार स्वर किसे कहा जाता है? फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे। और एक चीज और, आपके सामने टाइमर लगा हुआ है, तो टाइमर शुरू होने से पहले ही आप लोग, अच्छा ये टाइमर शुरू नहीं हो रहा है ना, चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। आपके पास सेकंड्स कम बचे हैं, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा। संगीत में आधार स्वर किसे कहा जाता है? आपके पास केवल तीस सेकंड होंगे हर प्रश्न का उत्तर करने के लिए, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए फटाफट से क्या होगा। चलिए बस समाप्त करते हैं समय और देख लेते हैं। देखिए आधार स्वर माना गया है संगीत में, हिंदुस्तानी संगीत में भी और कर्नाटकी संगीत में भी, दोनों संगीत में आपका आधार स्वर माना गया है सा को। किसको माना गया है? सा को आधार स्वर माना गया है। तो हमें यह भूलना नहीं है कि आधार स्वर सा होता है। और अचल स्वर कौन सा होता है? अचल स्वर, देखिए आज आपको कॉपी में नोट कर लेने हैं इनके आंसर्स, क्योंकि आज आपको आंसर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो मैं एक बार आप सभी को फिर से कह रही हूँ कि सभी बच्चे ध्यान रखिएगा, आज आपको आंसर्स कॉपी में नोट करने हैं। जब मैं इसकी पीडीएफ दूंगी तो आज कॉपी में आंसर्स नहीं होंगे, ठीक है, पीडीएफ में आंसर्स नहीं होंगे। तो अचल स्वर कहा जाता है सा को और प को, ये दो स्वर अचल होते हैं। बाकी विकृत स्वर आपको पता है चार होते हैं, रे ग ध नि कोमल और एक माँ पांचवा होता है तीव्र, ठीक है। पांच स्वर आपके विकृत होते हैं कुल जमा। तो सा आपका आधार स्वर कहा जाता है। अगले प्रश्न पर आ रही हूं मैं, ध्यान रखिएगा, मैं फिर कह रही हूं कि आज आपको उत्तर नहीं मिलेंगे, इसलिए आप उत्तर नोट नोट करिएगा, ठीक है। किताब नौरस के रचनाकार कौन है? किताब नौरस के रचनाकार ठाकुर नवाब अली, भावभट्ट, फकीरुल्लाह या इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा जल्दी से। किताब नौरस के रचनाकार ठाकुर नवाब अली। चलिए टाइम शुरू होता है, जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। किताब नौरस के रचनाकार कौन हो जाएंगे, जल्दी से बताइए क्या होगा। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताइए क्या होगा। किताबें नौरस के रचनाकार क्या हो जाएगा?
जल्दी से बताइए क्या होगा। कॉपी में आंसर लिख लीजिएगा, मैं फिर कह रही हूँ, कॉपी में आंसर लिख लीजिएगा। आज की पीडीएफ में आपको आंसर्स नहीं मिलेंगे। क्या हो जाएगा सही उत्तर इसका? किताब नौरस के रचनाकार कौन है? इब्राहिम आदिल शाह। क्या हो जाएगा उत्तर? इब्राहिम आदिल शाह। इसका सही उत्तर होगा डी, इब्राहिम आदिल शाह। अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग, क्या होगा? प्रश्न संख्या आपका तीन है। क्या कह रहा है? पंडित आराध्य चरितम के लेखक कौन है? ये एक दक्षिण भारतीय ग्रंथ है। कैसा ग्रंथ है? दक्षिण भारतीय ग्रंथ है। इस ग्रंथ के रचनाकार देवेंद्र भट्ट, कुंभकर्ण, सोमनाथ, नायक बख्शु। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर देंगे सभी लोग। क्या हो जाएगा उत्तर? जल्दी से बताइए, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। मैं टाइम गिन रही हूं, उतने ही सेकंड्स पे मैं आप लोगों को रोक दूंगी। पंडित पंडित आराध्य चरितम के लेखक कौन हो जाएंगे? जल्दी से बताइए। सोमनाथ होंगे। कौन होंगे? सोमनाथ। पंडित आराध्य चरितम के लेखक भी सोमनाथ ही हैं। ठीक है, ये इन्हीं का लेख है, ध्यान रखिएगा, ये इन्हीं की किताब है पंडित आराध्य चरितम। ठीक है, बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे इसलिए मैं बता रही हूँ, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि ये किताब भी उन्होंने ही लिखी है। ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? प्रबंध के कौन से प्रकार से ध्रुवपद का विकास हुआ? प्रबंध के कौन से प्रकार से ध्रुवपद का विकास हुआ? सालग सूढ़, ढेंकी, आलिक्रम या एला? बताइए जल्दी से क्या होगा। प्रश्न का उत्तर जल्दी से देंगे सभी लोग फटाफट से। क्या होगा प्रश्न का उत्तर? जल्दी से बताइए सभी लोग, क्या हो जाएगा प्रश्न का उत्तर? प्रबंध के कौन से प्रकार से ध्रुव पद का विकास हुआ? जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए सभी लोग। सी। और कोई? आपके पास समय कम बचा है, केवल पांच सेकंड। जल्दी से बताइए क्या होगा, क्या हो जाएगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा सालग सूड। ए इसका सही उत्तर होगा। क्या होगा इसका सही उत्तर? ए, सालग सूड से प्रबंध का प्रबंध का प्रबंध का सालग सूड वो भाग है जिससे ध्रुवपद का विकास हुआ है। ठीक है, आलिक्रम से नहीं बल्कि सालग सूड से। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रबंध में ढेंकी क्या है? ढेंकी, शुद्ध सूड, आली, विप्रकीर्ण या फिर सालग सूड। बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा। प्रबंध में ढेंकी किसे कहते हैं? ढेंकी, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। प्रबंध में ढेंकी किसे कहते हैं? क्या हो जाएगा सही उत्तर? डी। और कोई? जल्दी से बताइए, प्रबंध में ढेंकी क्या है?
सी ए, वेरी गुड। चलिए उत्तर जान लें क्या हो जाएगा। शुद्ध सूढ़ को कहते हैं ढेकी। किसको कहते हैं? शुद्ध सूढ़ को कहा जाता है ढेकी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ए। ठीक है, ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न बताइए क्या होगा। प्रश्न संख्या छह, उस गीत का प्रकार, उस गीत प्रकार का नाम बताइए जिसमें खटकेदार तानों का प्रयोग होता है। तराना, ठुमरी, टप्पा, ध्रुपद। बताइए जल्दी से क्या होगा। जल्दी से उत्तर दीजिए। आज मैं प्रश्नों पर बहुत ज्यादा चर्चा नहीं करूंगी जैसा कि मैं रोज करती हूँ। बताइए जल्दी से क्या होगा। आपके पास लगभग लगभग बीस सेकंड बचे हैं। बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। गीत का वो प्रकार जिसमें खटकेदार तानों का प्रयोग हो, जल्दी से बताइए क्या होगा। D A, very good. केवल दस सेकंड और। और कोई? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा टप्पा। टप्पा में खटकेदार तानों का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? टप्पा में खटकेदार तान प्रयोग में आती हैं। टप्पे के दो प्रकार हैं, पता है ना, दो अंग हैं टप्पे के, आप लोगों को पता ही होगा। चलिए, क्योंकि ये मैं पहले करा भी चुकी हूँ। अगला प्रश्न, शारंगदेव ने संगीत रत्नाकर में राग के कितने लक्षण बताए हैं? दस, नौ, ग्यारह, तेरह। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। शारंगदेव ने संगीत रत्नाकर में राग के कितने लक्षण बताए हैं और भरत ने कितने बताए हैं? आपके पास हैं तीस सेकेंड, जल्दी से बताइए फटाफट से क्या हो जाएगा। सी, और कोई? जल्दी से उत्तर बताइए। तेरह, और कोई? दस, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। प्रणाम प्रणाम प्रणाम। जो भी साथी हमारे जुड़ते जा रहे हैं उन सभी के लिए एक बार एडवांस में प्रणाम। फटाफट से बताइए उत्तर क्या होगा। सही उत्तर हो जाएगा दस। दस की तेरह, दस की तेरह, सही उत्तर होगा तेरह। ठीक है, तेरह इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या है आठ। कह रहा है दसविध राग वर्गीकरण की व्याख्या किस ग्रंथ में की गई है? राग विबोध, राग दर्पण, संगीत रत्नाकर या संगीत दर्पण? बताइए जल्दी से क्या होगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। दसविध राग वर्गीकरण की व्याख्या किस ग्रंथ में की गई है? राग विबोध, राग दर्पण, संगीत रत्नाकर या संगीत दर्पण? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर।
जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा, क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। <coughs> जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा? संगीत रत्नाकर ने, ठीक है, संगीत रत्नाकर इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न, राग विबोध के रचनाकार कौन है? राग विबोध के रचनाकार सोमनाथ, व्यंकटमुखी, विट्ठल स्वामी या फिर शारंगदेव? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। राग विबोध के रचनाकार। बहुत प्रश्न मैंने आपको ऐसे कराए हैं जिसमें मैंने व्याख्या दी थी। इनमें से कुछ प्रश्न ऐसे होंगे शायद जो आपने पहले पढ़े भी हों, किसी ना किसी क्लास में कभी ना कभी देखे भी हों, है ना। तो आज आपको उत्तर देना, आज ये आपका टेस्ट है, देखती हूँ कितने बच्चे सही उत्तर कर पाते हैं, है ना। जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से उत्तर करिए सभी लोग। क्या हो जाएगा सही उत्तर? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। राग विबोध के रचनाकार कौन है? राग विबोध किसने लिखी? सोमनाथ ने लिखी। किसने लिखी? सोमनाथ ने लिखी राग विबोध, ठीक है, किसने लिखी? सोमनाथ ने। अगला प्रश्न आता है, भरत भाष्य की रचना किसने की? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। भरत भाष्य की रचना किसने की? नान्यदेव, सोमनाथ, हृदयदेव या इनमें से कोई नहीं? भरत भाष्य की रचना किसने की? जल्दी से बताइए कौन हो जाएंगे। भरत भाष्य की रचना किसने की? जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। भरत भाष्य की रचना, आज मैं व्याख्या नहीं करूंगी, मैंने पहले ही कहा था रैपिड फायर है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। भरत भाष्य क्या हो जाएगा सही उत्तर? वेरी गुड, क्या होगा सही उत्तर? नान्यदेव, ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, बृहद्देशी में मतंग ने कुल कितने अलंकार माने हैं? बत्तीस, अट्ठाईस, तैंतीस, बीस। बताइए जल्दी से कितने अलंकार? आपके पास तीस सेकंड का समय, जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा उत्तर। बृहद्देशी में मतंग ने कुल कितने अलंकार माने हैं? जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर।
क्या होगा सही उत्तर? बत्तीस। और कोई? इसका सही उत्तर होगा सी, तैंतीस अलंकार माने हैं। कितने माने हैं? तैंतीस। अगला प्रश्न, राग शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? राग शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख दत्तिलम में, संगीत रत्नाकर में, संगीत पारिजात में या फिर बृहद्देशी में? बताइए जल्दी से क्या होगा। तैंतीस अलंकार माने हैं, है ना? बताइए जल्दी से अगला प्रश्न फटाफट से। राग शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख, मिनट है आपके पास पच्चीस सेकेंड, सॉरी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। <clears throat> डी। जल्दी से सभी लोग उत्तर देंगे। राग शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख, आपके पास ज्यादा समय नहीं बचा, जल्दी से बताइए सभी लोग क्या होगा। क्या होगा सही उत्तर? सही उत्तर हो जाएगा आपका बृहद्देशी में, जो कि मतंग ने लिखी है। ठीक है, मतंग कृत बृहद्देशी। अगला, दत्तिल ने अपने ग्रंथ दत्तिलम में कितनी जातियों का उल्लेख किया है? बीस, बाईस, तीस, अठारह। दत्तिल ने दत्तिलम ग्रंथ में कितनी जातियों का उल्लेख किया है? बीस, बाईस, तीस, अठारह। क्या हो जाएगा सही उत्तर? मिनट है तीस आपके पास, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। फिर से मिनट ही निकल रहा है ना, वो कहते हैं ना कि आदत, आदत की वजह से मुंह से मिनट ही निकल रहा है, सेकंड निकल ही नहीं रहा। क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए फटाफट से। समय बचा है कम, समय बड़ा बलवान रे भैया। पाँच सेकेंड, एक सेकेंड। सही उत्तर हो जाएगा आपका अट्ठारह जातियां। कितनी जातियां बताई? अट्ठारह जातियां बताई हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, संगीत राज का रचना काल क्या है? संगीत राज का रचना काल चौदह सौ अस्सी, चौदह सौ पचास, चौदह सौ साठ या चौदह सौ सत्तर। संगीत राज का रचना काल कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा कि संगीत राज किसकी रचना है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। किसने लिखी है संगीत राज और कब लिखी है? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर, फटाफट से जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा?
महाराणा कुंभा, वेरी गुड। किसने लिखी है? महाराणा कुंभा ने। कब लिखी है बताओ जल्दी से, कब लिखी है? महाराणा कुंभा ने इसको कब लिखा? 1480 में लिखा। ए इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, बिल्कुल, निम्नलिखित में से असुमेलित का चयन करिए। असुमेलित का चयन, सूढ़ प्रबंध, रसिक प्रिया, संगीत मीमांसा, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, अलग क्या है इसमें? सूढ़ प्रबंध, रसिक प्रिया, संगीत मीमांसा, इनमें से कोई नहीं, क्या अलग है? बताइए जल्दी से, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। सेकंड आपके पास 25, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से उत्तर दीजिए क्या होगा, फटाफट से सभी लोग बताएंगे क्या हो जाएगा सही उत्तर। You don't have enough time, जल्दी जल्दी उत्तर देंगे सभी लोग। सूढ़ प्रबंध, रसिक प्रिया, संगीत मीमांसा अथवा इनमें से कोई नहीं। प्रणाम जी प्रणाम, आप सभी को प्रणाम। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा, क्या होगा सही उत्तर? डी, इनमें से कोई नहीं। पूछो क्यों, ये सब किसने लिखे? महाराणा कुंभा के ग्रंथ हैं सारे, महाराणा कुंभा इनके रचनाकार हैं, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका डी, इनमें से कोई नहीं, कोई भी अलग नहीं है, ठीक है। चलिए, भरत भाष्य में कितने अध्याय? 18, 17, 19, 20। भरत भाष्य में कितने अध्याय बताइए जल्दी से, फटाफट से जल्दी से। भरत भाष्य में कितने अध्याय, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। गंभीर होकर पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, समझ रहे हैं ना आप लोग? आप आज गंभीर नहीं होंगे तो कल को, समझ रहे हैं ना, फिर परीक्षा आपके साथ गंभीर नहीं रहेगी, वो भी ऐसा ही मजाक करेगी जैसा कि आज आप कर रहे हैं। तो कभी-कभी हमारा गंभीर होना ज़रूरी होता है जीवन में अगर सफलता पानी है तो। बताइए जल्दी से क्या होगा, भरत भाष्य में कितने अध्याय, जल्दी से बताइए सभी लोग। भरत भाष्य में कितने अध्याय हैं? सूढ़ प्रबंध एक रचना भी है और सूढ़ प्रबंध प्रबंध का भी एक हिस्सा है। कि क्या हो गया सही उत्तर इसका? बिल्कुल, अगले प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं हम लोग। भरत भाष्य किसकी है? 17 अध्याय हैं इसमें। नान्यदेव ने लिखी है। किसने लिखी है? नान्यदेव ने। कब लिखी है नान्यदेव ने ये? ये लिखी है 1097 में। कब लिखी? 1097 ईस्वी में, ठीक है। 17 अध्याय हैं इसमें, तो सही उत्तर हो जाएगा इसका बी। प्रश्न, भरत भाष्य का अन्य नाम क्या है? भरत भाष्य ग्रंथ का अन्य नाम जल्दी से बताइए क्या होगा।
संगीत रत्ना रत्ना अलंकार, हृदय अलंकार, परमेश अलंकार, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। आपके पास तीस सेकंड, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। हम्म सत्रह अध्याय। आज बहुत सारी भ्रांतियां आपकी दूर होंगी, जबकि प्रश्न उतने कठिन नहीं है, है ना। आज रैपिड फायर से आपको अंदाजा हो जाएगा कि आप कितने आप कितने पानी में हैं और हमें कितनी मेहनत की अभी ज़रूरत है। ठीक है, जल्दी से बताइए। भरत भाष्य का अन्य नाम क्या होता है? संगीत रत्न अलंकार, हृदय अलंकार, परमेश अलंकार, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा। आपके पास सेकंड बचे हैं कम, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। यही तो याद दिलाने के लिए आज ये लाई हूं। फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर। इसका सही उत्तर होगा बी, हृदय अलंकार। ठीक है, भरत भाष्य को हृदय अलंकार के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, भरत भाष्य के पहले खंड का प्रकाशन किसने किया था? भरत भाष्य काफी सारे तीन खंडों में, वैसे मुख्य तौर पर चार खंड भी कहे जाते हैं, कुछ लोग चार कहते हैं, कुछ लोग तीन कहते हैं, वैसे हम तीन ही मानेंगे। प्रकाशित हुआ। पहला जो खंड था वो किसने प्रकाशित किया? पुंडरीक विट्ठल ने, पुंडरीक देसाई ने, पुंडरीक शर्मा ने, पुंडरीक राय ने, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। भरत भाष्य के पहले खंड का प्रकाशन किसने किया? जल्दी से फटाफट से बताइए क्या होगा उत्तर। भरत भाष्य के पहले खंड का प्रकाशन किसने किया? नहीं मधु जी, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, निर्भर करता है आपके ऊपर। देखिए यूट्यूब पर मैं रोज प्रैक्टिस कराती हूँ। हाँ, मैं थ्योरी यहाँ नहीं पढ़ा पाऊंगी, ये बात सच है। मैं ये बात पहले ही आप लोगों से कह चुकी हूँ कि मैं यहाँ थ्योरी नहीं, हाँ छोटे छोटे टॉपिक्स मैं आप लोगों के लिए लेकर के आती रहती हूँ जितना कि मैं आपके लिए कर सकती हूँ। अगर आप लोग केवल प्रश्नों से तैयारी कर सकते हो तो निश्चित तौर पर मैं आपके साथ हूँ और मैं कर भी रही हूँ आपके लिए जितना हो सकता है यहाँ पर, तो आप बिल्कुल मुझसे जुड़कर यहाँ तैयारी कर सकते हैं। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। भरत भाष्य के पहले खंड का प्रकाशन किसने किया? जल्दी से क्या होगा? पुंडरीक देसाई इसका सही उत्तर है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? पुंडरीक देसाई, बी इसका सही उत्तर होगा, ए नहीं। ठीक है, बहुत सारे लोग ए समझ रहे होंगे। पुंडरीक विट्ठल के ग्रंथ का नाम भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। रस कौमुदी की रचना, पुंडरीक विट्ठल, श्रीनिवास, श्रीकंठ, हृदय प्रकाश, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए। जल्दी से बताएंगे सभी लोग क्या होगा उत्तर। जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा। बिल्कुल बताऊंगी आजाद, उसके लिए आखिर में बताऊंगी कैसे तैयारी करनी है, ठीक है, बेफिक्र रहो। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर।
क्या हो जाएगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा श्रीकंठ, सी सही उत्तर। अगला प्रश्न, गीत गोविंद का रचनाकाल। गीत गोविंद का रचनाकाल बारहवीं शताब्दी, तेरहवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी, पंद्रहवीं शताब्दी, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। गीत गोविंद का रचनाकाल फटाफट से बताइए क्या होगा। गीत गोविंद का रचनाकाल क्या होगा, किस वर्ष में इसकी रचना की गई, जल्दी से बताइए सभी लोग। गीत गोविंद का रचनाकाल क्या है, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। बिल्कुल बारहवीं शताब्दी। क्या हो जाएगा सही उत्तर? बारहवीं शताब्दी। किसने लिखी गीत गोविंद? किसने लिखी गीत गोविंद? जयदेव ने। अगला, वीणा के तारों पर सबसे पहले स्वरों की स्थापना की परिचर्चा किस ग्रंथ में हुई है? संगीत रत्नाकर, संगीत राज, राग विबोध, संगीत पारिजात या इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा प्रश्न का। हाँ बिल्कुल इंग्लिश भी रहता है। इंग्लिश के लिए मैं आज आप सभी लोगों को, बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं ना पेपर वन होगा इसमें लैंग्वेज पेपर, पता है ना आपको? पेपर वन लैंग्वेज पेपर होगा, टीजीटी में भी होगा, पीजीटी में भी होगा, और दोनों की तैयारी कैसे करनी है वो भी बताऊंगी, ठीक है। पेपर वन की इंग्लिश की क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, आप लोगों ने अभी तक अगर नहीं देखी है तो मैं बता दूंगी एंड में कि कैसे आप इंग्लिश की तैयारी, क्योंकि पेपर वन नहीं निकला तो पेपर टू का तो मतलब ही नहीं है, समझ रहे हैं ना आप लोग। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा। वीणा के तारों पर सबसे पहले स्वरों की स्थापना की परिचर्चा किस ग्रंथ में हुई है? सत्रहवीं शताब्दी में अहोबल ने की। किसमें की? संगीत पारिजात में की। किसमें की? संगीत पारिजात में। अहोबल ने लिखा। कब लिखा? सत्रहवीं शताब्दी में, ठीक है। अगला प्रश्न, संगीत कलाधर की रचना 1902, 1950, 1860, 1880, क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताओ। शुक्रिया शुक्रिया कॉमेडी जी। बताइए जल्दी से क्या होगा। संगीत कलाधर की रचना किस वर्ष में की गई? जल्दी से बताओ सभी लोग। संगीत कलाधर की रचना किस वर्ष में की गई?
देखिए डाह्यलाल शिवला शिवराम थे, कौन थे? डाह्यलाल शिवराम, ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने संगीत कलाधर लिखा था। कब लिखा? ये लिखा 1902 में। कब लिखा? 1902 में। ए इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। हाँ सब हो, सब मिलेगा, सब मिलेगा। राधा गोविंद संगीत सार की रचना 1850, 1860, 1870 या 1890? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा प्रश्न का उत्तर। फटाफट से सभी लोग उत्तर दो। राधा गोविंद संगीत सार की रचना कब को कब की गई? जल्दी से बताइए सभी लोग, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, जल्दी से, जल्दी से भेजो, फटाफट से बताओ उत्तर क्या होगा। सोनी बता दूंगी बच्चे वो, हालांकि मैंने syllabus डिस्कस कर लिया एक बार पहले, है ना, आपने शायद वो सेशन नहीं देखा होगा। कब की गई रचना? <clears throat> सवाई प्रताप सिंह ने की थी, जयपुर के महाराज थे सवाई प्रताप सिंह, सवाई प्रताप सिंह जयपुर के महाराज, उन्होंने ये ग्रंथ लिखा था राधा गोविंद संगीत सागर, ठीक है, संगीत सार सॉरी। कब लिखी? 1850 में लिखी। ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से असुमेलित का चयन करना है, जो अलग है उसका चयन करना है। <clears throat> बताइए जल्दी से क्या है? लव, मैदान, चांटी, इनमें से कोई नहीं, अलग क्या है? बताइए जल्दी से क्या होगा। कोई बात नहीं मुकुंद, मैं आपको पीडीएफ ऐसी ही दूंगी, ठीक है। नहीं लिख पा रहे हैं कोई बात नहीं, चलेगा। जो बच्चे नहीं लिख पा रहे हैं, अब मैंने उसका सॉल्यूशन ढूंढ लिया, आप लोगों को उत्तर के साथ ही दे दूंगी मैं, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी जल्दी से, छोड़ दीजिए लिखना, छोड़ दीजिए, मुझे लग ही रहा था बहुत सारे बच्चे नहीं लिख पाएंगे, लिखना छोड़ दीजिए, प्रश्न बताइए जल्दी से, करिए जल्दी से, प्रश्न क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। लव, मैदान, चांटी, इनमें से कोई नहीं, जल्दी से बताइए क्या होगा। डी, बी। <coughs> सही उत्तर पहचान पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है आप लोगों के लिए, है ना, मैं देख पा रही हूँ। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। देखिए लव और मैदान तो एक ही चीज़ है, चांटी अलग है, तो इसका मतलब सही उत्तर ये हो जाएगा, ये एक ही होते हैं, नाम दो हैं, लव भी कहते हैं, मैदान भी कहते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? सी सही उत्तर होगा इसका। अगला प्रश्न, सितार का पहला तार लोहे का, तांबे का, पीतल का, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से, जल्दी से बताइए, फटाफट से उत्तर दीजिए।
जल्दी से। सितार का पहला तार लोहे का, तांबे का, पीतल का, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए सभी लोग। सितार का पहला तार क्या हो जाएगा सही उत्तर? सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, जल्दी से बताइए फटाफट से। पीडीएफ में एंड में बता दूंगी आपको कैसे मिलेगा, ठीक है, परेशान ना होइए कोई भी। चलिए बताइए जल्दी से, सितार का पहला तार, समझ आ रहा है, क्या हो जाएगा सही उत्तर? लोहे का होता है। किसका होता है? लोहे का। इसे किसका तार कहते हैं? जल्दी से बताइए, थोड़ा सा मोटा होता है, ठीक है। चलिए, सितार में बाज का तार पहला, दूसरा, चौथा, सातवां, बताइए जल्दी से। सितार में बाज का तार कौन सा होता है? पहला, दूसरा, चौथा, सातवां। फटाफट से बताइए उत्तर क्या होगा, जल्दी से बताइए सभी लोग, जल्दी से बताइए। बाज का तार पहला, दूसरा, चौथा, सातवां, क्या हो जाएगा सही उत्तर? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा सही उत्तर? आपके पास केवल सात सेकंड, बस सेकंड खत्म। क्या हो जाएगा सही उत्तर इसका? पहला तार होता है बाज का तार, ठीक है, पहला तार। चलिए, सितार का छठा तार किस स्वर से मिलाते हैं? मंद्र सा से, मध्य सा से, तार सा से, मध्य पा से। बताइए जल्दी से क्या होगा, आपके पास तीस सेकंड, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। <clears throat> फटाफट से बताइए सभी लोग, सितार का छठा तार किस स्वर से मिलाते हैं? मंद्र सा, मध्य सा, तार सा, मध्य पा। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से फटाफट से उत्तर देंगे सभी लोग। सौ क्वेश्चन होंगे आज, ध्यान रखना सभी लोग। आज सौ प्रश्न करने हैं हमें, सौ प्रश्न पार उतारने ही उतारने हैं। ये सब याद कैसे रखें? करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, और रसरी आवत जात है और सिर पर परत निशान। पता है ना सभी को, तो वैसे ही याद होंगे। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, क्या होगा सही उत्तर? इसका सही हो जाएगा उत्तर मध्य सा से, ठीक है। सितार का जो छठा तार होता है उसे मध्य सा से मिलाया जाता है, ठीक है। हालांकि मैंने ये सारे प्रश्न कराए हुए थे इसमें से सितार वाले। सितार में चिकारी के कितने तार होते हैं? दो, एक, तीन, चार। चिकारी के तार कितने होते हैं बताइए जल्दी से।
फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। सितार में चिकारी के कितने तार? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा सही उत्तर। सितार में चिकारी के कितने तार होते हैं? दो, एक, तीन, चार। बिल्कुल बताएंगे ऋषिकेश, बेफिक्र रहो, वो भी बताऊंगी, ठीक है। जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग। कितने तार चिकारी के? दो तार, ठीक है, छठा और सातवां चिकारी के तार होते हैं, ठीक है। चलिए, चिकारी का तार किस लिए प्रयोग किया जाता है? गत बजाने के लिए, झाला बजाने के लिए, जमजमा बजाने के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। फिर दोहरा रही हूँ, चिकारी का तार गत बजाने के लिए प्रयोग होता है, झाला बजाने के लिए प्रयोग होता है, जमजमा बजाने के लिए प्रयोग होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तीस सेकेंड, बताइए जल्दी से क्या होगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। चिकारी का तार प्रयोग में आता है किस लिए? जल्दी से बताइए, फटाफट से उत्तर देंगे सभी लोग। और हाँ, मैं आपको याद दिला दूं फिर से, आज तारीख है सात, ठीक है, आपको लिखा दिख ही रहा होगा, दो दिन बाद म्यूजिक का बैच शुरू होने वाला है और जो कि दो दिन बाद समाप्त भी हो जाएगा, ध्यान रखना, स्टोर से गायब हो जाएगा दो दिन बाद बैच। तो अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो वाकई गंभीर होकर तैयारी करना चाहते हैं तो बैच के साथ जुड़ सकते हैं। आपके पास आखिरी दो दिन बचे हैं, आखिरी दो दिन शेष। तो ये रिमाइंडर इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको पता नहीं है, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर, जल्दी। चिकारी का तार प्रयोग होता है किस लिए? गत बजाने के लिए, अच्छा, और झाला बजाने के लिए प्रयोग होता है, किस लिए होता है? झाला बजाने के लिए चिकारी का तार प्रयोग होता है, ठीक है, सही उत्तर। अगला, सितार पर दो स्वरों को एक दूसरे के बाद शीघ्रता से बजाना। सितार को जब दो स्वरों, सितार पर दो स्वरों को एक साथ बजाते हैं वो भी तेजी से, तो क्या कहलाता है? झाला, जमजमा, गत या सूत? बताओ जल्दी से क्या होगा। बिल्कुल हो जाएगा, जल्दी से बताइए फटाफट से क्या होगा। और मैं एक चीज़ और बता दूं आप लोगों को, बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, सीट्स बहुत तेज़ी से भर रही हैं क्योंकि बच्चों को इससे पहले ना कोई बैच मिला है और ना ही मिल पाएगा। बाकी इंटेंसिटी आप समझ रहे होंगे। जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग।
सितार पर दो स्वरों को एक दूसरे के बाद वो भी जल्दी जल्दी बजाना क्या कहलाता है? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा जमजमा। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जमजमा। अगला प्रश्न, सितार में मींड को क्या कहते हैं? सितार में मींड को क्या कहते हैं? नहीं, जिसने भी टीचिंग टीचर्स का महापैक ले लिया है उसको नहीं लेना, ठीक है। हाँ, सारी चीज़ें होंगी शिव संतोषी जी, चौधरी जी, बिल्कुल सारी चीज़ें। टीजीटी और पीजीटी का मतलब है जो भी सब्जेक्ट्स उसमें आएंगे वो सारे के सारे इस बैच में इंक्लूड होंगे, ठीक है। सितार को, सितार में मींड को क्या कहते हैं? झाला, जमजमा, सूत, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। और हाँ, मैं एक चीज़ और बता दूं, हालांकि मैं कभी बैच के बीच में इस बारे में बात करती नहीं हूँ, लेकिन अब मुझे मजबूरी में करनी पड़ रही है क्योंकि बहुत सारे बच्चे गड़बड़ कर रहे हैं। होता क्या है, आप लोग नाइन्थ और टेंथ के लिए तैयारी कर रहे हो, यानी कि टीजीटी के लिए बैच ले रहे हो गलती से पीजीटी का, तैयारी कर रहे हो इलेवेंथ ट्वेल्थ की यानी कि पीजीटी की, और बैच ले रहे हो गलती से टीजीटी का, या तैयारी कर रहे हो दोनों की और बैच ले ले रहे हो किसी एक का। ऐसे काम मत करना भैया, बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे हैं, फिर कन्वर्जन में दिक्कत हो रही है, कन्वर्जन में मुझे डांट खानी पड़ती है, ठीक है। नेहा, बिल्कुल सारे सब्जेक्ट्स होंगे, उसके लिए टाइमिंग बता देंगे बच्चे, मैं बिल्कुल बता दूंगी। देखिए, मैं थोड़ा सा प्रकाश डाल दे रही हूँ, बहुत सारे बच्चे परेशान हैं, इसलिए मैं, हालांकि मैं बीच में करती नहीं हूँ ऐसा, लेकिन थोड़ी मजबूरी मुझे दिख रही है, मैं बता दे रही हूँ। आप सभी लोग ये वाली गलती प्लीज़ मत करना, कोई भी बालक मत करना, मैं पहले ही बता रही हूँ, ये गलती बिल्कुल मत करना, ठीक है। एक सेकेंड, एक सेकेंड के लिए, हाँ देखिए बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं, गलती करते हैं, मैं बता रही हूँ कि ये गलती मत करना। जिसको भी बैच ज्वाइन करना है, दो दिन बचे हैं, दो दिन के बाद बैच आपको ऐप पर दिखाई नहीं देगा, मैं फिर बता रही हूँ। और एक चीज़ और, जो बच्चा टीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहता है वो टीजीटी का ही बैच ज्वाइन करे, जो पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहा है वो पीजीटी का ही बैच ज्वाइन करे अयाची, ठीक है। और जो दोनों करना चाहते हैं या सिक्स टू एट की तैयारी कर रहे हैं वो महापैक ज्वाइन करना, वरना नुकसान में रहोगे, एक से ज़्यादा लोगे तो पैसे लग जाएंगे आपके ज़्यादा, ठीक है। एक चीज़ और मैं फिर बता रही हूँ, आप लोग बैच कन्वर्जन में बहुत दिक्कत कर रहे हैं, ऐसी दिक्कतें मत आने दीजिए, आप लोग ध्यान से बैच को देखिए। गूगल पर जब अड्डा 247 सर्च करेंगे और क्लिक करेंगे इस पहले ही प्लेटफॉर्म पर, तो देखिए यहाँ ऑल कोर्सेज लिखा होगा, इस पर क्लिक करिएगा, क्लिक करेंगे स्टेट एग्जाम लिखा आएगा, इस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही स्टेट एग्जाम पर क्लिक करेंगे तो स्टेट एग्जाम पर क्लिक करने पर आपके सामने Bihar आएगा, यहाँ लिखी होंगी देखिए शिक्षक भर्ती। अगर टीजीटी की तैयारी तो इस पर क्लिक, पीजीटी की तैयारी तो इस पर क्लिक, और दोनों की तैयारी तो कैसे बता रही हूँ, नाइन टेंथ पर क्लिक करिए टीजीटी की तैयारी के लिए। मान लीजिए आपको टीजीटी लेना है, अगर टीजीटी पीजीटी दोनों और सिक्स टू एट भी, तो क्या करना है, ये देख रहे हैं आप Bihar शिक्षक भर्ती महापैक six to eight nine tenth eleven twelfth सब इसमें इंक्लूड है, इस बैच को ज्वाइन करिएगा।
अगर टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो क्या करना है, ये लिखा है यहाँ पर TGT nine tenth final selection 10 अक्टूबर, यानी कि दो दिन बाद बैच शुरू हो रहा है, ठीक है। मैं बता रही हूँ, हाँ बिल्कुल, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके सामने विकल्प कुछ ऐसा खुलकर आएगा, ठीक है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, ये टीजीटी का बैच है, ये 10 तारीख से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि केवल दो दिन है स्टार्ट होने में। स्टार्ट होने में दो दिन, 500 सीट हैं जिसमें से लगभग लगभग भरने वाली है सीट, इसलिए मैं कह रही हूँ कि जो भी बच्चा ज्वाइन करना चाहता है 10 के बाद बैच क्लोज है, बैच दिखाई नहीं देगा आपको, ठीक है। इसके बाद आप बैच चाहेंगे भी तो भी ज्वाइन नहीं कर पाएंगे, तो यही दो दिन है आपके पास जो आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और, छः से आठ का आपका म्यूजिक का टाइम होगा, छः मंथ की वैलिडिटी होगी, इसमें आपके सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड होंगे, हिंदी, इंग्लिश, मतलब पेपर टू में दोनों लैंग्वेज आनी है, दोनों लैंग्वेज इसके अंदर इंक्लूड होंगी। चालीस नंबर का आपका कॉमन पेपर आएगा जिसमें आपकी रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी या आपका जो भी आपका करंट अफेयर्स रहेगा या फिर आपकी जीके जीएस रहेगी, वो सारी इस बैच के अंदर इंक्लूड होगी, इलेवन ट्वेल्थ वाले में भी और नाइन टेंथ वाले में भी, ठीक है। आपको कोई भी सब्जेक्ट अलग से तैयार नहीं करना है, ठीक है। बीस सितंबर को, हाँ कोई दिक्कत नहीं है राजांश, रजनीश, वो आपका हो चुका है कन्वर्ट, आपको उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जिन भी बच्चों ने मेरे कहने पर उन्नीस बीस तारीख के आसपास में गलती से महापैक ले लिया था, उनका कन्वर्ट हो चुका है। जब पहला दिन आएगा क्लास का, आपको अपने आप नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है, चिंता मत करिए। अब देखिए ध्यान से कैसे इस बैच को ज्वाइन करना है। यहाँ बाय नाउ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने विकल्प कुछ ऐसा खुलकर आएगा। यहाँ पर ये उन्नीस सौ निन्यानवे का मत खरीद लेना, नुकसान हो जाएगा। ध्यान से देखो कैसे करना है। एंटर कूपन कोड की जगह आप मेरा टीचिंग कोड जैसे ही डालेंगे वाई सात सौ चालीस अप्लाई करेंगे, अट्ठारह सौ उनतालीस का दिख रहा है। और भी कम में बैच ज्वाइन करना है तो एक ही तरीका है, ऐप डाउनलोड करिएगा अड्डा टू फोर सेवन का। जैसे ही ऐप डाउनलोड करेंगे आपके सामने जब Bihar आप सेलेक्ट करेंगे स्टेट में तो आपके सामने स्टोर आएगा, ठीक है। नीचे नीचे जो ऑप्शन दिए होते हैं उसमें स्टोर भी होता है, वहां स्टोर पर क्लिक करिएगा। जैसे आप स्टोर पर क्लिक करेंगे आपके सामने सारे बैचेस आ जाएंगे। ध्यान से बैच लीजिएगा, अयाची नाइन टेंथ का अलग है, इलेवन ट्वेल्थ का अलग है, टीजीटी पीजीटी देख कर रहिएगा, ठीक है। गौरव, वो आपको जब क्लास स्टार्ट होगी तो पता चल जाएगा, ठीक है। क्लास स्टार्ट होगी तो मैं बता दूंगी कि टाइमिंग क्या रहेगा। चलिए, बैच की नोटिफिकेशन आपको अपने आप मिल जाएगी ऐप पर। जैसे ही आप ऐप, ऐप से ही आप बैच परचेज करेंगे और ज्वाइन भी वहीं से करेंगे तो आपको ऐप पर नोटिफिकेशन अपने आप आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये था तरीका, मैंने बता दिया, आप कोई बच्चा गलती मत करना। और हाँ, एक चीज़ और बता दूं, बहुत सारे बच्चे इसलिए भी परेशान रहते हैं कि हम कैसे तैयारी करें, तैयारी सही हो पाएगी या नहीं। मैं एक चीज़ और कह दूं, अगर मेरे साथ जुड़कर तैयारी करनी है तो आपको पता है कि मेरा टीचिंग कोड वाई सात सौ चालीस है। बाकी कोई क्या कह रहा है मुझे नहीं मालूम, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि आप ये वाली गलती मत करिएगा। बहुत सारे बच्चे वाली गलती कर रहे हैं कि बैच आप कोड से तो ले ले रहे हैं, किसी भी कोड से डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन आप मुझसे नहीं जुड़ पाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों की ऐसी समस्या आई, उसके लिए मुझे काफ़ी परेशान भी होना पड़ा, लेकिन अब आगे से परेशानी मत उठाना, ठीक है। चलिए मैं आगे बढ़ रही हूँ। इसका उत्तर सितार में मींड को क्या कहा जाता है? तो सितार में मींड को क्या कहते हैं, जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। सितार में मींड को क्या कहा जाता है? सितार में मींड को सूत कहते हैं। क्या कहते हैं? सूत कहते हैं मींड को। क्या कहते हैं सितार में मींड को? सूत कहा जाता है, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल ऋषिकेश, निश्चित तौर पर सितार के बोल कितने प्रकार से उत्पन्न होते हैं? सितार के बोल कितने प्रकार से उत्पन्न होते हैं? एक, दो, तीन, चार। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा। शुभम, मैंने बताया ना आपको, पढ़ाऊंगी मैं ही। अगर आप मुझसे जुड़कर पढ़ना चाहते हैं तो निश्चित तौर देखिए, अगर आपको आ, ऐसा है कि नहीं मेरी गाइडेंस चाहिए तो भाई मेरी गाइडेंस के लिए फिर आपको टीचिंग कोड इस्तेमाल करना पड़ेगा, कूपन कोड नहीं, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा। जिनका गलती से हो गया है अब तो ठीक करा दूंगी, लेकिन आगे से गलती मत करिएगा, ध्यान से बैच ज्वाइन करिए। बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हैं इसमें। क्या हो जाएगा फटाफट से बताइए क्या होगा। अब जिनकी गलती हो गई है वो परेशान ना हो, टीजीटी से पीजीटी में कन्वर्ट मैं कर लूंगी, पहली ही क्लास में कर दूंगी, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आगे से ये गलती भगवान के लिए मत करिएगा, ठीक है। चलिए, सितार के बोल कितने प्रकार से उत्पन्न? दो प्रकार से उत्पन्न। कितने प्रकार से? दो प्रकार से उत्पन्न होते हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी, आकर्ष, आकर्ष प्रहार और अपकर्ष प्रहार, ठीक है। आकर्ष प्रहार और अपकर्ष प्रहार, दो तरह के प्रहार होते हैं। अगला, सितार वादन की कितनी शैली प्रसिद्ध हैं? सितार वादन की कितनी शैलियां प्रसिद्ध हैं? दो, तीन, चार, एक। सितार वादन की कितनी शैलियां प्रसिद्ध हैं? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा। सितार वादन की कितनी शैलियां प्रसिद्ध हैं? अब जिसका गलती से कूपन कोड इस्तेमाल हो गया है टीचिंग कोड की जगह हो गया है, परचेज कर लिया है, तो परेशान मत होइए, कुछ ना कुछ मैं कर ही दूंगी। लेकिन आगे से जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया उनके लिए बता रही हूँ, क्योंकि इससे काफ़ी समस्या मुझे होती है, फिर मुझे कन्वर्जन में बहुत दिक्कत होती है, ठीक है, डांट भी खानी पड़ती है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। सितार वादन की कितनी शैलियां प्रसिद्ध हैं, जल्दी से बताइए। देखिए दो ही हैं। शैलियों को बाज भी कहा जाता है सितार में, मैंने बताया भी था, है ना। पूर्वी बाज हैं और दिल्ली बाज हैं, दो ही बाज हैं। कौन कौन से हैं? पूर्वी बाज और दिल्ली बाज, ठीक है, दो शैलियां हैं सितार वादन की, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा ए। अगला प्रश्न, जगन्नाथ को कविराज की उपाधि दी गई। जगन्नाथ को कविराज की उपाधि दी गई शाहजहां के द्वारा, जहांगीर के द्वारा, अकबर के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए।
जल्दी से बताइए। जगन्नाथ को कविराज की उपाधि दी गई शाहजहां के द्वारा, जहांगीर के द्वारा, अकबर के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं? हाँ बिल्कुल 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 अमन, ये जो वाई सेवन फोर जीरो आप देख रहे हो ये मेरा टीचिंग कोड है, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर। लैपटॉप के लिए आपको एक बार ना देखना पड़ेगा, बहुत सारे बच्चे जो पहले पढ़ रहे थे वो कह रहे थे कि लैपटॉप से हो जाता है, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या हो गया उत्तर, क्या हो गया इसका? सिर्फ पांच सेकेंड, जल्दी से बताइए। जगन्नाथ को कविराज की उपाधि दी किसने? शाहजहां ने दी थी, ठीक है। किसने दी थी? शाहजहां ने, याद रखिएगा। किसने दी उपाधि? शाहजहां ने दी। शाहजहां के काल में रहे हैं जगन्नाथ। शाहजहां ने गुण समुद्र की उपाधि किसे दी थी? दिरंग खां को, ताल खां को, बिलास खां को, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर, जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। लोकेंद्र जी, रोज होती है तीन से चार क्लास का रोज आना टाइम है तीन से चार दोपहर में, सोमवार से लेकर शुक्रवार तक। जल्दी से बताइए फटाफट से, शाहजहां ने गुण समुद्र की उपाधि किसे दी? जल्दी से। मिलेगा अनामिका, हो सकता है कुछ टेक्निकल इशू की वजह से कई बार पीडीएफ शो नहीं हो पाती है, यही दिक्कत कल भी हो रही थी, कल भी मैंने दोबारा पीडीएफ अपलोड कराई, अगर ऐसा है तो मैं करा दूंगी, ठीक है, चिंता मत करो, दोबारा अपलोड करा दूंगी, बेफिक्र रहो आप लोग, आप परेशान ना हो, बस उसके लिए मुझे दो बार भी काम करना पड़ेगा तो चलेगा, बस आप लोगों को सिलेक्शन लेना है। जल्दी से बताइए क्या होगा। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं दोबारा करा दूंगी। चलिए फटाफट से, शाहजहां ने गुण समुद्र की उपाधि किसे दी? दोनों को दी थी, दिरंग खां को भी और ताल खां को भी, दोनों को दी थी। इसका मतलब कि इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, एक से अधिक, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, चतुर्दंडी प्रकाशिका किस वर्ष में लिखा गया? हमें पता है किसने लिखा था, व्यंकट मुखी ने। कुछ लोग इसको व्यंकट मखी कहते हैं, कुछ लोग इसको व्यंकट मुखी कहते हैं। दक्षिण के पंडित थे व्यंकट मुखी, जिन्होंने बहत्तर मेल के बारे में बताया, पता है ना सभी को, ठीक है। तो बताओ 1650, 1660, 1680, 1690, बताओ जल्दी से सही उत्तर क्या होगा। अगर टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है Bihar Adda247, ठीक है, क्या सर्च करेंगे आप लोग? Bihar Adda247। एक चीज और मैं फिर से बता दूं, Bihar Adda247 हमारा टेलीग्राम चैनल भी है जहां आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएंगी। आप सभी बच्चे कोशिश किया कीजिए कि इस तरह की जितने भी मैं क्लासेस लेती हूँ उन सभी क्लासेस की जो पीडीएफ है उन्हें कम से कम दो दो बार पढ़ लें, ठीक है। चलिए फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर, इसका सही उत्तर होगा 1660। क्या हो जाएगा? 1660। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न का उत्तर। संगीत राग कल्पद्रुम कल्पद्रुम की रचना किसने की? संगीत राग कल्पद्रुम की रचना, एक है, एक संगीत कल्पद्रुम है, एक राग कल्पद्रुम है, एक संगीत राग कल्पद्रुम है, तीन किताबें हैं। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा। संगीत राग कल्पद्रुम की रचना सदारंग अदारंग कृष्णानंद व्यास या फिर दिरंग खां। बताओ जल्दी से क्या होगा। नहीं निगमपाल जी, जिस जिसने भी एस्टेट में बैच लिया था उसे महापैक दिया जा चुका है, आपको अब अलग से कुछ भी करने की जरूरत। जिस भी बच्चे ने एस्टेट के लिए बैच ज्वाइन किया था वो अब दोबारा बीपीएससी के लिए बैच ज्वाइन ना करे, उन लोगों को महापैक का एक्सेस दिया जा चुका है। ठीक है, उनको बैच नहीं खरीदना है। बताइए जल्दी से क्या होगा। उत्तर दे रही हूं मैं, क्या होगा इसका उत्तर? कृष्णानंद व्यास जी ने संगीत राग कल्पद्रुम की रचना की थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, नर्तन निर्णय की रचना किसने की? नर्तन निर्णय की रचना किसने की? ताल खां, पुंडरीक विट्ठल, मानसिंह तोमर या कृष्णानंद व्यास? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, जल्दी से फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए, सभी उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या होगा? नर्तन निर्णय की रचना किसने की? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। बिल्कुल मैं अभी टेलीग्राम लिंक जो है आप लोगों को शेयर करा दे रही हूँ, ठीक है, बेफिक्र रहिए, मैं अभी टेलीग्राम लिंक आप लोगों को शेयर करा रही हूँ। थर्टी एट क्या हो जाएगा सही उत्तर? पुंडरीक विट्ठल। हेलो, आप क्लास में प्लीज़ लाइव सेशन में ना पिन कर दीजिए हमारा जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है, बच्चे परेशान हैं, बच्चों को लिंक नहीं मिलता। फिलहाल आप टेलीग्राम का पिन करिए जल्दी से। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, okay, thank you, thank you. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू, थैंक यू. मेरे सभी प्यारे प्यारे साथियों, डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे वीडियो खत्म होने के बाद तो नीचे टेलीग्राम लिंक दिया है, वहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन करते हैं। ठीक है, चलिए बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। नर्तन निर्णय की रचना, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। पुंडरीक विट्ठल। अगला संगीत पत्रिका है एक, संगीत कला विहार, एक पत्रिका का नाम है, संगीत की पत्रिका संगीत कला विहार, ये कहाँ से प्रकाशित की जाती है? बंबई, मद्रास, हाथरस या खैरागढ़? बताइए जल्दी से क्या होगा।
नहीं जी, पीएसवी आर्ट्स जी, ये तो संभव नहीं है, आपको महापैक ज्वाइन कर लेना चाहिए था फिर, अब आपको दुगना पड़ जाएगा। संगीत पत्रिका संगीत कला विहार कहाँ से प्रकाशित की जाती है, बताइए जल्दी से, फटाफट से जल्दी से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा। पेपर वन के लिए अभिषेक कोई क्लास नहीं लेनी है, पेपर वन इसी में इंक्लूड होगा, ठीक है। पेपर वन के लिए आपको अलग से कोई क्लास लेने की जरूरत नहीं है, अलग से कोई क्लास भी नहीं है पेपर वन के लिए। बताइए जल्दी से क्या होगा। आप जिस भी सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं उसके साथ पेपर वन आपको मिलेगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। जिनने, जिस भी बच्चे ने महापैक ज्वाइन किया है वो परेशान ना हो, उनको बैच में इंक्लूड मिलेंगे बैच, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। संगीत कला विहार, क्या होगा सही उत्तर? पांच सेकेंड और, जल्दी से बताइए। हाँ बिल्कुल जीरो लेवल से क्लास होगी ज्योति, निश्चिंत रहिए, एकदम कहते हैं ना कि जीरो लेवल से ही पढ़ाऊंगी, थ्योरी का एक एक चीज पढ़ाऊंगी, बेफिक्र रहो। क्या हो जाएगा सही उत्तर? बंबई से प्रकाशित होती है। कहाँ से? बंबई से प्रकाशित होती है, ठीक है, हाथरस से नहीं, बंबई से। चलिए अगला, संगीत पत्रिका संगीत लहरी कहाँ से प्रकाशित होती थी? अब नहीं होती है, पहले होती थी, कुछ समय तक होती थी, अभी कुछ समय पहले ये बंद हुई, कुछ सालों पहले। संगीत लहरी, इलाहाबाद, झांसी, बंबई, हाथरस। बताओ जल्दी से क्या होगा। अरे भैया चंद्रमोहन जी, मैं वही बता रही हूँ, टेलीग्राम पर आप ध्यान से देखेंगे तो मिलेगी, अगर आपने ध्यान से नहीं देखा है तभी नहीं मिलेगी, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ दो पेपर होंगे, पेपर वन लैंग्वेज होगा जिसमें इंग्लिश हिंदी दोनों होंगे, और पेपर टू जो होगा आपका उसमें चालीस नंबर का जनरल पेपर, अस्सी नंबर का म्यूजिक, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। संगीत पत्रिका संगीत लहरी कहाँ से प्रकाशित होती थी? जल्दी से दो उत्तर, जल्दी से बताओ सभी लोग। सही उत्तर हो जाएगा बी, झांसी से प्रकाशित होती थी। कहाँ से? झांसी से। अगले प्रश्न का उत्तर, संगीत पत्रिका संगीतिका किस शहर से प्रकाशित होती थी? ये भी पहले होती थी, अब नहीं है, ठीक है। संगीत पत्रिका का नाम है संगीतिका, बताइए कहाँ से प्रकाशित होती थी? हाथरस, बंबई, लखनऊ, इलाहाबाद। और ध्यान रखिएगा प्रश्न मैं वही कराऊंगी जो पहले से आए हुए प्रश्न हैं, ठीक है, या जो आने की संभावना है। तृप्ति, टेलीग्राम ना बच्चे आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे ही ज्वाइन कर लें आप, जब टेलीग्राम का ऊपर दिया होता है टेलीग्राम, जब ऊपर आप नाम पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन खुलते हैं, मीडिया, फाइल्स, सारी चीज़ों के। तो फाइल्स में जाएंगे, वहाँ आपको सारी पीडीएफ दिख जाएंगी, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा।
फटाफट से बताइए क्या होगा। कोई बात नहीं अनिल, अब जो हो गया है सो हो गया है, मैंने आपका नाम पढ़ लिया है, निश्चिंत रहो। जिनका भी बच्चों का ऐसा हो गया है वो मैं अपने आप चेक कर लूंगी, अपने आप देख लूंगी, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। संगीतिका किस शहर से प्रकाशित होती थी? क्या हो जाएगा सही उत्तर? इलाहाबाद। क्या होगा सही उत्तर? इलाहाबाद, बिल्कुल। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से असुमेलित का चयन करिए, कौन सा अलग है? रामदास दिवाकर, तानसेन, राजा सौरसेन, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताइए। कनिष्का, अभी ना बच्चे इस बारे में कुछ भी कहना सही नहीं होगा कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, है ना। उसके पीछे कारण है, क्योंकि अगर मैं कहूँगी नेगेटिव मार्किंग होगी तो दिक्कत है, क्योंकि इससे पहले बीपीएससी ने नेगेटिव मार्किंग रखी लेकिन एंड में हटा दी, तो जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। कोई बात नहीं विशाल, जिन्होंने टीजीटी पीजीटी दोनों की तैयारी के लिए पीजीटी ले लिया है वो निश्चिंत रहिए, वो निश्चिंत रहिए, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या होगा। <coughs> जल्दी से बताइए क्या होगा सही उत्तर। आलोक जी एंड में मैं इस प्रोसेस को बता दूंगी, अभी आप पहले प्रश्न करिए सभी लोग। क्या हो जाएगा सही उत्तर? नहीं होगा प्रीति, मैं देख लूंगी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। सही उत्तर होगा डी। पूछो क्यों? ये तीनों ही स्वामी हरिदास, स्वामी हरिदास के शिष्य थे, ठीक है, स्वामी हरिदास के शिष्य रहे हैं ये सभी। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। सूलफाक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? बताइए जल्दी से क्या होगा। सूलफाक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? दस, बारह, तेरह, चौदह। जल्दी से उत्तर दीजिए। सूलफाक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? जल्दी से बताइए कितनी मात्राएं? दस, बारह, तेरह, चौदह। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। सूलफाक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? जल्दी से बताइए सभी लोग। क्या हो जाएगा सही उत्तर? कितनी मात्रा? दस मात्रा। कितनी मात्रा? दस। अगला, एक ताल में कितने विभाग होते हैं? एक ताल में कितने विभाग होते हैं? पांच, चार, छः, तीन। जल्दी से बताइए सभी लोग, कितने विभाग होते हैं एक ताल में? पांच, चार, छः, तीन। क्या होगा सही उत्तर? हाँ बिल्कुल सपना, कल भी होगी, कल एक से पांच मैराथन आप लोगों की। हाँ मैराथन का टाइम कल, मैराथन कल मैराथन है, कल है रविवार, कल आप लोगों की मैराथन है दोपहर एक बजे से पाँच बजे तक शाम के, ठीक है। कल मत भूलना टाइम, चार घंटे की मैराथन है कल भी। और कल मैं आप लोगों को पाश्चात्य संगीत शैली के प्रश्न कराने वाली हूँ, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर। एक ताल में कितने विभाग? जल्दी से, कितने विभाग? छह विभाग होते हैं। कितने विभाग? छह विभाग। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पैंतालीस, एक ताल में कितनी मात्रा होती है? एक ताल में कितनी मात्रा होती है? बारह, दस, चौदह, सोलह। जल्दी से बताओ फटाफट से क्या होगा उत्तर। एक ताल में कितनी मात्रा? बारह, दस, चौदह, सोलह। सेकंड आपके पास अट्ठाईस। जल्दी से उत्तर दो फटाफट से। एक ताल में कितनी मात्रा? जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। कितनी मात्राएं हो जाएंगी एक ताल में? जल्दी जल्दी जल्दी। सही उत्तर क्या? बारह मात्राएं होती हैं। कितनी होती हैं? बारह। सही उत्तर ए। अगला प्रश्न, कहरवा ताल में कितनी मात्रा? सात, आठ, नौ, दस। जल्दी से, बिल्कुल जल्दी जल्दी से ध्यान रखिएगा। आज मैंने पहले ही कहा था कि मैं आज डिस्क्राइब नहीं करूंगी, बहुत ज़्यादा प्रश्न है और कम समय है। कहरवा ताल में कितनी मात्रा? सात, आठ, नौ, दस। फटाफट से बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए क्या होगा। कहरवा ताल में कितनी मात्रा? जल्दी से, कितनी मात्राएं हो गई? केवल दस सेकेंड। कितनी मात्राएं? पांच सेकेंड। आठ मात्रा होती हैं। कितनी मात्रा? आठ मात्रा, ठीक है। अगला प्रश्न, कहरवा ताल में कितने विभाग होते हैं? कहरवा ताल में कितने विभाग? दो, तीन, चार, पांच। कहरवा ताल में कितने विभाग? दो, तीन, चार, पांच। तीस सेकेंड, जल्दी से। बीस सेकेंड, जल्दी से। दस सेकेंड, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। क्या हो जाएगा सही उत्तर? चार चार मात्रा के दो विभाग, चार चार मात्रा दो विभाग, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या अड़तालीस, तीव्र ताल में कितनी मात्रा? आठ, सात, दस, बारह। तीव्र ताल में कितनी मात्रा? आठ, सात, दस, बारह। बताइए जल्दी से, तीस सेकेंड, फटाफट से उत्तर सभी लोग।
बीस सेकेंड। जल्दी से फटाफट से उत्तर। पांच सेकेंड। कितनी मात्रा? सात मात्रा। अगला प्रश्न, तीव्र ताल में कितने विभाग? तीव्र ताल में कितने विभाग? दो, तीन, चार, इनमें से कोई नहीं। तीव्र ताल में कितने विभाग? तीस सेकेंड, जल्दी से बताइए उत्तर। तीव्र ताल में कितने विभाग? बीस सेकेंड, जल्दी से। तीव्र ताल में कितने विभाग? दस सेकेंड, जल्दी से। कितने विभाग हो गए? तीन विभाग। तीन दो दो के तीन विभाग। सही उत्तर बी। अगला, झपताल में कितनी मात्राएं? झपताल में कितनी मात्राएं? दस, बारह, चौदह, नौ। झपताल में कितनी मात्राएं? तीस सेकेंड, जल्दी से बताइए। झपताल में कितनी मात्राएं? समय कम है, बर्बाद नहीं करना, फटाफट से उत्तर देना है सभी को। बताओ जल्दी से क्या होगा। पंद्रह सेकेंड। झपताल में कितनी मात्राएं? जल्दी से बताइए, जल्दी से। झपताल में कितनी मात्रा? दस मात्रा चार विभाग। दस मात्रा चार विभाग। अगला प्रश्न, दीपचंदी ताल में कितनी मात्रा? दीपचंदी ताल में कितनी मात्रा? चौदह, सोलह, बारह, दस। चौदह, सोलह, बारह, दस। दीपचंदी ताल, तीस सेकेंड, जल्दी से बताइए, समय कम, जल्दी से बताइए फटाफट से। पंद्रह सेकेंड, दस सेकेंड, जल्दी से बताइए फटाफट से, क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल ए, चौदह मात्रा चार विभाग। चौदह मात्रा चार विभाग। अगला प्रश्न, तिलवाड़ा ताल में कितनी मात्रा? तिलवाड़ा ताल में कितनी मात्रा? चौदह, बारह, सोलह, अठारह। तिलवाड़ा ताल में कितनी मात्रा? चौदह, बारह, सोलह, अठारह। कितनी मात्रा? तीस सेकेंड, जल्दी से फटाफट से उत्तर।
क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से, पंद्रह सेकेंड। तिलवाड़ा ताल, क्या हो जाएगा सही उत्तर? क्या हो जाएगा सही उत्तर? सोलह मात्रा चार विभाग, सोलह मात्रा चार विभाग, ठीक है, चार चार मात्रा के। अगला, राग तिलक कामोद की जाति, फटाफट से बताना है, एक एक सेकंड का भी समय एक्स्ट्रा नहीं लेना आप लोगों को, जल्दी जल्दी से, ठीक है, जल्दी जल्दी से। तिलक कामोद की जाति, संपूर्ण संपूर्ण औडव संपूर्ण षाडव औडव औडव षाडव, तीस सेकंड। तिलक कामोद की जाति, जल्दी से फटाफट से बताइए जल्दी से क्या होगा। तिलक कामोद की जाति, जल्दी से फटाफट से उत्तर, जल्दी से बताइए। तिलक कामोद की जाति, कम समय। आरोह में क्या वर्जित? ग और ध वर्जित। अवरोह में क्या वर्जित? जल्दी से बताओ, अवरोह में इसकी क्या वर्जित? जल्दी जल्दी। अवरोह में केवल रे वर्जित। क्या वर्जित? रे वर्जित। आरोह में पांच, अवरोह में छह, इसका मतलब औडव षाडव, डी सही उत्तर। ठीक है, क्या हो जाएगा सही उत्तर? डी। अगला प्रश्न जल्दी से, तिलक कामोद का वादी स्वर रे सा पा म, तिलक कामोद का वादी स्वर, जल्दी से दो उत्तर। विपिन एंड में आपकी बात सुनूंगी, पहले प्रश्न कर लेते हैं जल्दी से ना, एंड में आपकी बात सुन लूंगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी जल्दी से प्रश्न कर लीजिए सभी लोग। तिलक कामोद का वादी स्वर रे सा पा म, क्या हो जाएगा? जल्दी से फटाफट से, समय कम, पंद्रह सेकेंड, जल्दी से, क्या हो जाएगा सही उत्तर? सा क्या है? वादी। और संवादी क्या हो जाएगा इसका? संवादी हो जाएगा इसका प। ठीक है, सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी। अगला प्रश्न, राग तिलक कामोद का गायन समय। राग तिलक कामोद का गायन समय, दिन का दूसरा पहर, रात्रि का दूसरा प्रहर, दिन का तीसरा प्रहर, रात्रि का तीसरा प्रहर। बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। पंद्रह, अब आपके पास तीस सेकंड बचते हैं, बताइए जल्दी से, जल्दी से, फटाफट से, बीस सेकेंड, जल्दी से, हाँ प्राची, कोई बात नहीं, अगर आपने पीजीटी लिया है तो चलेगा, ठीक है, चलेगा। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर। तिलक कामोद का गायन समय क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा फटाफट से। तिलक कामोद का गायन समय, जल्दी से दीजिए उत्तर, क्या हो जाएगा? तिलक कामोद का गायन समय क्या होगा? रात का दूसरा प्रहर। क्या होगा? रात्रि का दूसरा प्रहर। अगला प्रश्न, राग तिलक कामोद का थाट, भैरव काफी खमाज भैरवी। राग तिलक कामोद का थाट, बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ। राग तिलक कामोद का थाट, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग, जल्दी से बताइए क्या होगा। राग तिलक कामोद का थाट, क्या हो जाएगा सही उत्तर? नी कोमल अन्य स्वर शुद्ध, नी कोमल अन्य स्वर शुद्ध, कौन सा थाट? जल्दी से बताइए। नी कोमल अन्य स्वर शुद्ध, अब बता सकते हैं आप लोग, मैंने हिंट दिया। जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा, क्या हो जाएगा सही उत्तर? खमाज, एकदम ठीक। अगला प्रश्न, राग जौनपुरी का थाट, जल्दी से बताइए। राग जौनपुरी का थाट, भैरवी, आसावरी, तोड़ी, मारवा। राग जौनपुरी का थाट, जल्दी से। परिये पायन वाके सजनी, है ना? राग जौनपुरी का थाट। रे ग ग म रे सा, ये तो कुछ और गा रही हूँ मैं, क्या ये तो कुछ और निकल गया मेरे मुंह से आज। रे ग म प म प ध ध नी प म प ध नी रे नी सा। जल्दी से बताइए जौनपुरी का थाट। आसावरी, क्या हो जाएगा? आसावरी। वृंदावनी सारंग का थाट, बिल्कुल वृंदावनी सारंग का थाट। मारवा, कल्याण, बिलावल, काफी। तीस सेकेंड, जल्दी से। दरबारी निकल गया, बिल्कुल दरबारी कानड़ा मुंह से निकल गया। जो गुरु कृपा करे कोटिक पाप कटत पल छिन छिन, कोटिक पाप कटत पल छिन छिन, जो गुरु कृपा करे।
हालांकि मेरा गला ठीक नहीं है, इस वजह से मैं कोशिश कर रही हूँ कि ज़्यादा घुमाव ना लूँ। क्या हो जाएगा? राग वृंदावन सारंग, वृंदावनी सारंग क्या हो जाएगा? थाट काफ़ी। क्या हो जाएगा? काफ़ी। अगला, वृंदावनी सारंग की जाति, वृंदावनी सारंग की जाति संपूर्ण संपूर्ण, औडव संपूर्ण, औडव औडव, षाडव षाडव। वृंदावनी सारंग जल्दी से बताइए। हम्म, ना बोलो श्याम हमें संग जान गई तुमरो रंग, है ना? बताइए जल्दी से क्या होगा? वृंदावनी सारंग की जाति क्या हो जाएगी? ग और ध वर्जित होते हैं। क्या वर्जित? ग और ध वर्जित। सारे मा प नी सा सा नी। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा? वृंदावनी सारंग की जाति औडव औडव हो जाएगी, ठीक है, पांच स्वर लगते हैं। अगला, वृंदावनी सारंग में कौन सी विधा का प्रयोग गायन नहीं होता? बताइए जल्दी से। वृंदावनी सारंग में कौन सी विधा का प्रयोग या गायन नहीं होता? बड़ा ख्याल, छोटा ख्याल, तराना या ठुमरी, क्या नहीं गाया जाता? बिल्कुल सही कहा। बन बन ढूंढन जाऊं कितहूँ छिप गए कृष्ण मुरारी, कितहूँ छिप गए कृष्ण मुरारी, बन बन ढूंढन जाऊं। शीश मुकुट और कानन कुंडल, बंसीधर मन रंग फिरत गिर। हम्म, है ना, याद आ गया होगा आपको। कौन सी विधा का गायन नहीं होता? जल्दी से बताओ। ठुमरी नहीं गाते इसमें, क्या नहीं गाते? ठुमरी। अगला, वृंदावनी सारंग के न्यास के बोल क्या हैं? रे पा, सा रे पा, सा पा या सा रे? हम्म, सा रे पा। कुछ और याद आ गया। म प ध प म। हम्म, सा रे सा। <clears throat> गला खराब होने की वजह से बहुत नीचा गाना पड़ रहा है ना। कान्ह रे नंद नंदन परमनि कंदन, हे दुख भंजन कान्ह रे, कंठमणि मोतियन की माला, कंठ बनी मोतियन की माला, पहिरत मुदित भई ब्रज बाला रे। नंद नंदन परमानिकंदन, हे दुख भंजन कान्हा रे। है ना? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? सा रे प बी। अगला, वृंदावनी सारंग का समप्रकृति राग क्या होगा? बिल्कुल, शुक्रिया, धन्यवाद धन्यवाद। जल्दी से, बिल्कुल बिल्कुल। वृंदावनी सारंग का समप्रकृति राग सारंग, सूर मल्हार, मियाँ मल्हार, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। आज शाम मुँह लही बांसुरी बजाए के, आज शाम। बहुत नीचा नहीं गा पा रही हूँ। <coughs> जल्दी से। बांसुरी। अच्छा, किस किस ने ये भजन सुना है? ये रामलीला होगी ना, रामलीला में ये भजन आप सुनोगे। हम्म, हम्म, हो जी हो, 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 हो जी हो, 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 हो। चली है सिया देखो मिलने पिया से, कर सोला श्रृंगार, कर सोला श्रृंगार, सिया चली धीरे धीरे, हो सिया चली धीरे धीरे। किसी ने सुना है ये? बहुत अच्छा भजन है। खैर, क्या हो जाएगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर होगा सूर मल्हार। क्या होगा? सूर मल्हार, ठीक है। और ये जो सारंग देख रहे हैं ये वृंदावनी सारंग को ही कहा जाता है, ठीक है। भैरव की जाति, षाडव संपूर्ण, औडव संपूर्ण, संपूर्ण, संपूर्ण या वक्र संपूर्ण। जल्दी से बताइए क्या होगा। सिर पर ओढ़े लाज का घूंघट, माथे बिंदिया कुमकुम झूमर, लोकरीत का पुण्य प्रीत का, लोकरीत का पुण्य प्रीत का, पंथ रही है निहार, सिया चली धीरे धीरे, हो सिया चली धीरे धीरे, हो जी हो, न हो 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 हो, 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 है ना। चलिए, नहीं ये आपको ऐसे कहीं नहीं मिलेगा यूट्यूब पर, मुश्किल है कि मिल पाए क्योंकि ये मेरे आजोबा ने मुझे सिखाया था, है ना। चलिए, क्या हो जाएगा सही उत्तर? भैरव की जाति संपूर्ण संपूर्ण, ठीक है, सारे स्वर लगते हैं इसमें और सुबह के समय पर, पर गाया जाता है, ठीक है। ये कैसा राग है? सुबह के समय पर गाया जाता है, ये भोर का राग है। तिलंग का गायन समय, राग तिलंग, रात्रि का दूसरा प्रहर, रात्रि का तीसरा प्रहर, रात्रि का पहला प्रहर, दिन का दूसरा प्रहर। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से। शुक्रिया, धन्यवाद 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 धन्यवाद। ऐसे ही आप लोगों को भी गाना है, ठीक है। बीच बीच में कुछ एक अच्छी चीजें आपको सिखाया करूंगी, ठीक है, बेफिक्र रहो, कुछ अच्छे भजन आपको सिखा दूंगी इस बीच में। एक बहुत सुंदर भजन है वो, आ, कैसे है याद नहीं आ रहा है, हमारे जो अध्यापक थे उन्होंने हमें सिखाया था ये भजन। हम्म, हम्म, गली तो चारों बंद भई, गली तो चारों बंद भई, शाम सुमिलन कैसे जाए जाऊं रे, हरि सुमिलन कैसे जाए जाऊं रे, गली तो चारों बंद भई। बताइए जल्दी से क्या होगा? तिलंग का गायन समय, रात्रि का दूसरा प्रहर, ए सही उत्तर। अगला, तिलंग का थाट क्या है? राग तिलंग का थाट, खमाज, कल्याण, बिलावल, मारवा। बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा, जल्दी से फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? हम्म, अधरम मधुरम मधुराधिपति रचिलम मधुरम। बताइए जल्दी से क्या होगा? सब अच्छा होगा, दिल पर हाथ रखो और अपने ऊपर विश्वास रखो। बताइए जल्दी से क्या होगा? हम्म, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर होगा खमाज, ठीक है। अगला प्रश्न, तिलंग में कौन सा स्वर वर्ज्य होता है? किस स्वर को वर्जित किया जाता है तिलंग में? रे, म, ध या नी? जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, कौन सा स्वर इसमें वर्जित होता है? फटाफट से। बिल्कुल खमाज।
फटाफट से उत्तर दीजिए। <clears throat> टीजीटी वाले का सुरभि, टीजीटी में प्रैक्टिकल नहीं होता, एज I know PGT में होता है, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या होगा। हम्म, रोज रोज आँखों तले एक ही सपना चले, ओ रात भर काजल जले, आँखों में जिस तरह ख्वाबों का दिया जले, और रोज रोज आँखों तले। किस किस ने ये बॉलीवुड का गाना सुना है? अच्छा गाना है काफी। तिलंग में कौन सा स्वर वर्ज्य होता है, बताइए जल्दी से। ना ना अश्मिता, चिंता मत करो, ये आज रैपिड फायर मैंने जानबूझ कर रखी है। बहुत सारे बच्चों को लगता था कि हमने ढेर प्रश्न कर लिए हैं, है ना, हमने बहुत सारे प्रश्न कर लिए हैं, हमें खूब सारे प्रश्न आते हैं, है ना। अब उनकी, उनका भ्रम टूट जाएगा। जल्दी से बताइए क्या होगा। वैष्णव जन देने गई जे पीर पर आई जाने रे। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से क्या होगा? रे वर्जित होता है, ठीक है। क्या वर्जित होता है? रे। लेकिन कुछ लोग अवरोह में लगा देते हैं रे को रंजकता बढ़ाने के लिए, हमेशा नहीं, केवल अवरोह में लगता है कभी कभी। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? प्रश्न संख्या सड़सठ, तिलंग का वादी स्वर, नी म ग प। जल्दी से। हम्म, हुस्न पहाड़ों का क्या कहना के बारह महीने यहाँ मौसम जाड़ों का, तुम परदेसी किधर से आए, आते ही मेरे मन में समाए, लगता हाथों से मन निकला जाए, लगता हाथों से मन निकला जाए। ऊंचे नीचे कैसे है आगे? छोटे छोटे झरने हैं के झरनों का पानी लेके कुछ वादे करने हैं। जल्दी से बताइए क्या होगा।
फटाफट से बताओ क्या होगा। हाँ, मेरा भी फेवरेट है। तिलंग का वादी स्वर क्या हो जाएगा? ग वादी, ग क्या हो जाएगा इसका? वादी स्वर। और संवादी स्वर क्या हो जाएगा इसका? नी। क्या हो जाएगा? नी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न बताइए जल्दी से सभी लोग, क्या होगा? तिलंग में किस विधा का गायन नहीं होता? छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल, ठुमरी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से। हाँ बिल्कुल, जल्दी से बताइए क्या होगा। अब आप लोगों की फरमाइशें बढ़ रही हैं, ये सही नहीं है, हम रैपिड फायर कर रहे थे, इसी पर ध्यान देते हैं जल्दी से। पेपर वन के लिए अभिषेक कोई अलग से क्लास लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, जल्दी से। हुस्न बहारों का। अच्छा, मिथिलेश मेरे सारे गाने तबले पर बजा रहा है। <laughs> बहुत, देखिए ये भी केवल हमारी ही क्लास में संभव हो सकता है, किसी और सब्जेक्ट की क्लास में ये संभव नहीं होगा कि आप बराबर योगदान दे पाए, है ना। बताइए जल्दी से क्या होगा, क्या हो जाएगा सही उत्तर? बड़ा ख्याल नहीं होता, ठीक है, क्योंकि ये गंभीर प्रकृति का राग नहीं है। कैसा है? गंभीर प्रकृति का राग नहीं है, चंचल प्रकृति का राग है, ठीक है। तिलंग का संप्रकृति, मिश्र खमाज, खमाज, झिंझोटी, तोड़ी। बताओ जल्दी से क्या होगा। बिल्कुल, हम्म, सात सुरों का बहता दरिया तेरे नाम, तेरे नाम। बहुत पसंद है मुझे गाना। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर, जल्दी से सोचिए। हम लोग संगीत से जुड़े हैं, हमें तो स्ट्रेस होना ही नहीं चाहिए। होना चाहिए क्या? संगीत के लोगों को स्ट्रेस नहीं होता। पल पल दिल के पास तुम रहती हो। हाँ बिल्कुल अनामिका, बिल्कुल मिलेगा। चलिए, तिलंग का संप्रकृति क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? राग तिलंग का संप्रकृति क्या हो जाएगा? खमाज हो जाएगा, ठीक है। अगला, तिलंग के न्यास के स्वर, तिलंग के न्यास के स्वर, सा ग, सा ग प, सा प या सा म प। बताइए जल्दी से क्या होगा। तू जहाँ जहाँ चलेगा मेरा साया साथ होगा, तुझे धर का रुख करेगा मेरा साया। बहुत पसंद है मुझे गाना। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा।
फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे जल्दी से। हाँ, पीजीटी में नीलम इंटरव्यू होना चाहिए मेरे हिसाब से तो। जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। तिलंग के न्यास के स्वर क्या हो जाएंगे? सा ग प। चलिए अगला, दुर्गा की जाति क्या होगी? राग दुर्गा की जाति क्या होगी? औडव संपूर्ण, षाडव संपूर्ण, औडव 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 षाडव। जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। राग दुर्गा की जाति क्या होगी, फटाफट से बताइए। अच्छा, नित, नितेश जी जो हैं वो तबला से हैं, बहुत बढ़िया। सुमित कह रहे हैं मेरे हर गीत पर ये तबला बजाना चाहते हैं। तो मैं एक बात कहूँगी, जो भी बालक यहाँ सिलेक्शन लेकर के आएंगे, मैं एक ही बात कहूँगी, उन लोगों के साथ मैं कुछ गाऊंगी ज़रूर और रिकॉर्ड ज़रूर करेंगे हम लोग, है ना। तो जितने ज़्यादा यहाँ साथी होंगे उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। हालांकि इससे पहले मैं एक बैंड से ऑलरेडी जुड़ी हुई हूँ। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर, जल्दी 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 फटाफट से। दुर्गा की जाति क्या हो जाएगी? इसमें ग नहीं होता और नी नहीं होता। सा रे मा प ध, फिर सा ज्यादा ऊंचा हो जाएगा, गला खराब है, है ना। चलिए थोड़ा नीचा कर लेते हैं, स्केल को थोड़ा कम करती हूँ मैं। हम्म, सा रे मा प ध सा सा ध प मा रे सा ध सा। इसमें और भूपाली में बहुत थोड़ा सा अंतर है। सा रे गा प ध सा सा ध प ग रे सा ध सा, जाऊं तोरे चरण कमल परवारी, है ना। जल्दी से फटाफट से बताइए, राग दुर्गा की जाति क्या हो जाएगी? औडव औडव हो जाएगी, पांच स्वर लगते हैं, ठीक है। सी सही उत्तर, वेरी गुड। अगला, दुर्गा का थाट क्या होगा? राग दुर्गा का थाट, ठीक है। बहुत बढ़िया जय भवानी जी, हम आएंगे जरूर समस्तीपुर, ठीक है। नहीं, बिल्कुल स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। देखिए, संगीत कला से जुड़े लोग ना स्ट्रेस देते हैं और ना स्ट्रेस लेते हैं। वो दूसरों का स्ट्रेस भी रिलीज करते हैं और अपना भी। तो आप लोगों को स्ट्रेस नहीं लेना है, ठीक है। ऐसे बहुत आनंद के साथ पढ़िए। जब तक आप अपने आप को हल्का नहीं रखेंगे ना, तब तक कोई चीज़ समझ नहीं आएगी। सबसे ज़रूरी चीज़ होती है अपने मन को शांत रखना। वो रखेंगे तो क्यों नहीं होगा, सब होगा, है ना। राग दुर्गा का थाट, मारवा, बिलावल, कल्याण, तोड़ी, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। राग दुर्गा का थाट क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से उत्तर दीजिए। राग दुर्गा का थाट हो जाएगा बिलावल, क्योंकि इसमें सारे स्वर शुद्ध लगते हैं, ठीक है। रे मा प सा, ठीक है। देश का थाट क्या है? कल्याण, खमाज, बिलावल, तोड़ी। ऐसे वो राग देश की कोई बंदिश याद दिलाएगा मुझे? राग देश की बंदिश किसी को याद हो तो। देखो सखी बरसन को आए बदरा, रोम झूम बरसे मोरे आंगना, देखो सखी बरसन को आए बदरा, बेजुरी चमक चमक डर बावे, बिजुरी चमक चमक डर बावे, पपिहा पीहू पीहू शोर मचावे, चैन ना आवे मोहे घर माँ, देखो सखी बरसन को आए बदरा, है ना। चलिए बताइए जल्दी से। वंदे मातरम, वंदे मातरम। वाह, बहुत बढ़िया। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल, क्या हो जाएगा सही उत्तर? राग देश का थाट क्या होगा? खमाज। क्या हो जाएगा? खमाज, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। राग देश की जाति क्या है? औडव संपूर्ण, षाडव संपूर्ण, षाडव षाडव या औडव औडव? जल्दी से बताइए। बिल्कुल, ये बंदिश मुझे बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे बंदिश, मतलब मेरी पसंदीदा बंदिशों में से एक है ये। देखो सखी बरसन को आए बदरा, चदरिया झीनी रे झीनी, चदरिया झीनी रे झीनी, हो आंखें भीनी रे भीनी रे भीनी, हो आंखें भीनी रे भीनी रे भीनी। अच्छा हाँ, झीनी झीनी से याद आया, एक बहुत अच्छा लोकगीत है, आ, थोड़ा मिक्स लोकगीत है वो। हम्म, ओ झीनी झीनी अचरवा के पार गोरिया, चमके चंदा सी, हाँ चमके चंदा सी, सूरत तोहार गोरिया, झीनी झीनी अजरवा के पार गोरिया, है ना। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। आज बहुत कुछ गाना सीख लिया आप लोगों ने, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। औडव संपूर्ण हो जाएगा। आरोह में रे और ध वर्जित होते हैं। आरोह में क्या वर्जित? रे और ध, इसलिए क्या हो जाएगा? औडव संपूर्ण। ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, राग देश का संप्रकृति राग क्या है? सोरठ, तिलक कामोद, तिलंग, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताइए जल्दी से क्या होगा।
एक अजनबी हसीना से यूं मुलाकात हो गई, फिर क्या हुआ ये ना पूछो, कुछ ऐसी बात हो गई। जल्दी से। हाँ देखो री न माने शाम, बिल्कुल बिल्कुल प्रतीक। हम लोगों का प्रोफेशन ऐसा है कि हम जिंदा दिली के साथ काम कर सकते हैं, है ना? बिल्कुल। ओ झीनी झीनी अजरवा के पार गोरिया, जल्दी से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देश का संप्रकृति राग क्या हो जाएगा? जल्दी से। सोरठ और तिलक कामोद दोनों हो जाएंगे, ठीक है, ये दोनों हैं, इसका मतलब सही उत्तर होगा एक से अधिक, ई सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला, आसावरी का गायन समय। राग आसावरी का गायन समय, दिन का पहला प्रहर, दिन का दूसरा प्रहर, दिन का तीसरा प्रहर या दिन का चौथा प्रहर। जल्दी से दो उत्तर। बिल्कुल नीलम, बैच कैसे ज्वाइन करना है एंड में बता दूंगी, ठीक है। चलो अभी अभी फिलहाल ये कर लेते हैं, जल्दी से। हाँ बिल्कुल, सो जाओ, किस्मत सो जाएगी आप लोगों की, अगर गाना गा के सोओगे तो किस्मत सो जाएगी भैया, ये बीपीएससी बार बार नहीं आएगा, है ना। जल्दी से। ये देखो बालकों की फरमाइश। ओ चंदन तेरा गाँव हो, मुझे बहुत पसंद है ये गाना, पता है, नदिया के पार। खैर मुझे खैर मुझे वो फिल्म ही बहुत पसंद है। जल्दी से जल्दी से, फटाफट से फटाफट से क्या हो जाएगा? आसावरी का गायन समय, दिन का दूसरा प्रहर, ठीक है। अगला, आसावरी की जाति, षाडव संपूर्ण, औडव संपूर्ण, संपूर्ण संपूर्ण या फिर औडव षाडव। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से। राग आसावरी की जाति क्या होगी? हाँ, जो लोग देखिए, जितने भी लोग लाइव क्लास से जुड़े हुए हैं अयाची से, उन लोगों को मुझसे बात करने का मौका मिलेगा। फेस टू फेस सामने नहीं आ पाएंगे, लेकिन ऑडियो आप और मैं एक दूसरे की अच्छे से सुन पाएंगे, ठीक है। तब मैं एक एक बच्चे से कोशिश करूंगी एक एक बच्चे की आवाज़ सुन पाऊँ, कम से कम एक बार तो सुन ही पाऊँ जो गायन से जुड़े हैं, है ना। आप लोगों के पास बहुत अच्छा मौका है।
और कोशिश करूंगी कम से कम दो से तीन अच्छे क्लासिकल भजन आप लोगों को याद करा पाऊँ, ताकि जिनका प्रैक्टिकल होगा उनके काम भी आ जाएगा। बताइए जल्दी से क्या होगा। आसावरी की जाति। तुम आए तो आया मुझे याद, गली में आ चांद निकला। जल्दी से, आसावरी की जाति क्या हो जाएगी? औडव संपूर्ण। ग नी आरोह में वर्जित होते हैं, आरोह में, ये आरोह में वर्जित, ठीक है, आरोह में वर्जित होते हैं, ठीक है, इसीलिए जाति क्या हो जाएगी? औडव संपूर्ण। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या अठहत्तर, आसावरी का वादी स्वर ध ग नी रे। जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से, जल्दी से, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट से बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी जल्दी। हम्म, ये ये कितना भारी गाना पूछ लिया इसने, गीताली ने। गला खराब था मेरा कल, देख रहे थे ना सुबह कैसे खांस रही थी। जल्दी से बताओ। <coughs> फिर खांसी हो गई है। जल्दी से बताइए क्या होगा। राग आसावरी का वादी स्वर क्या हो जाएगा? राग आसावरी का वादी स्वर होता है ध, और संवादी क्या हो जाएगा? ग। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है? केदार का थाट, खमाज, कल्याण, बिलावल, तोड़ी। राग केदार, अभी अभी तो हम गा रहे थे। कान हरे नंद नंदन परमाने कंदन, हे दुख भंजन कान्हा रे, कंठ बनी मोतियन की माला, पहिरत मुदित भई ब्रज बाला रे। नंद नंदन परमाने कंदन, हे दुख भंजन कान्हा रे, है ना। जल्दी से, जल्दी जल्दी से। राग केदार का थाट क्या हो जाएगा? कल्याण, बिल्कुल। म तीव्र, दोनों माँ प्रयोग में आते हैं वैसे इसमें ना, इसमें दोनों माँ लगते हैं, तीव्र भी और शुद्ध भी, लेकिन तीव्र ज्यादा लगता है। चलिए, केदार का वादी सा म प ग। हम्म, सारे ज़्यादा मा रे सा मा ब ध ब म म रे सा धा नि सा रे सा नि ध ब म ब ध ब म म रे सा कान्हा रे हम्म, प प प स स स स स ध नि सा रे सा नि ध प म प ध प म म रे सा म प ध प म म रे सा कान्हा रे। जल्दी से बताइए क्या होगा। केदार का वादी। हम्म, सा रे सा सा म म रे सा म प ध प म म रे सा ध नि सा रे सा नि ध प म प ध प म म रे सा कान्हा रे। जल्दी से। बिल्कुल। सोच समझ मन मीत पियरवा। बिल्कुल ठीक। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। वादी म है और संवादी सा है। ये वादी है और ये संवादी है, उत्तरांगवादी राग है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। केदार में म कैसा? शुद्ध, तीव्र, दोनों वर्जित। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। हम्म, कुछ पाकर खोना है, कुछ खोकर पाना है, जीवन का मतलब तो आना और जाना है। और ये आप लोगों के लिए भी थी ये लाइन, बताइए जल्दी से। केदार में कैसे माँ? केदार में दोनों माँ का प्रयोग होता है। ठीक है, सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला, केदार की जाति औडव षाडव षाडव औडव औडव षाडव षाडव या औडव संपूर्ण। बताइए जल्दी से क्या होगा। ये गाना मुझे भी बहुत पसंद है, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। अभी अभी मैंने थोड़ी दिन पहले, थोड़ी देर पहले तो बताया ही था। बिल्कुल, जल्दी जल्दी जल्दी, मेरी आंखें देख रहे हैं आप। हम्म, आज जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने की जिद ना करो, हम तो मर जाएंगे, हाय लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो। नहीं, ये तो निश्चिंत रहो कि हमारी क्लास बहुत बढ़िया रहने वाली है। हमारी क्लास में सारे बच्चे खूब अच्छे से पढ़ेंगे, है ना, खूब मन लगा के पढ़ेंगे और खूब मन लगा के सिलेक्शन लेंगे। चलिए क्या हो जाएगा? राग केदार की जाति औडव षाडव हो जाएगी। क्यों? आरोह में तो रे और ग और अवरोह में ग। आरोह में क्या? रे और ग, और अवरोह में क्या? ग। ठीक है, ये वर्जित होते हैं। तो क्या हो जाएगी? औडव षाडव। इसका मतलब सही उत्तर ए है। अगला प्रश्न बता रही हूं, ठीक है। केदार का गायन समय, रात का पहला प्रहर, रात का दूसरा प्रहर, रात का तीसरा प्रहर, दिन का तीसरा प्रहर। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से। हम्म हम्म, और इस दिल में क्या रखा है, तेरा ही दर्द छिपा रखा है। थोड़ा नीचा गा रही हूँ, बिल्कुल यही गणेश। अब अब जो गाया है वो ध्यान रखो और जो तुम बता रहे हो। नजीर उठ कर अब कहाँ जाइएगा, जहाँ जाइएगा हमें पाइएगा, अजीर उठ कर अब, है ना। चलिए क्या हो जाएगा? केदार का गायन समय रात का पहला प्रहर। क्या होगा? रात का पहला प्रहर। अगला उत्तर बताओ क्या होगा। अगला है, अच्छा केदार की जाति हमने कर ली क्या? हिंडोल का थाट क्या होगा? बिलावल, खमाज, कल्याण, मारवा। जल्दी से बताओ हिंडोल का थाट, जल्दी से सभी लोग उत्तर दो। क्या हो जाएगा सही उत्तर? राग हिंडोल का थाट। गुलों में रंग भरे बाद नौ बहार चले चले भी आओ के। क्या हो जाएगा? हिंडोल कल्याण थाट से है। किससे है? कल्याण थाट। अगला जाति, औडव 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 षाडव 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 या षाडव औडव संपूर्ण। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा। हिंडोल की जाति क्या होगी? औडव औडव, औडव षाडव, षाडव षाडव या औडव संपूर्ण। जल्दी से मेहंदी हसन की तो सारी गज़लें बहुत अच्छी हैं, एक क्यों? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी फटाफट से। हिंडोल की जाति, गीताली बिल्कुल बताऊंगी, बेफिक्र रहो। आज तो प्रश्न हो रहे हैं, आज तो बस क्या ही कहूँ। बीच बीच में आप लोगों ने ये क्या क्या सुन लिया है, मैं चाह रही थी कि रैपिड फायर है, फटाफट से प्रश्न करते जल्दी से। देख रहे हो सबके मन के भाव निकल रहे हैं, इतने गाने याद गा रहे हैं आप सभी लोगों, इतने इतने गीत याद आ रहे हैं, इतने भजन याद आ रहे हैं, क्या ही कहूँ। बताइए जल्दी से क्या होगा, जल्दी से। औडव औडव होगी, ठीक है। रे और प दोनों वर्जित होते हैं, रे और प वर्जित, आरो अवरोध दोनों में, इसका मतलब जाति हो जाएगी औडव औडव, ठीक है। अगला, हिंडोल की प्रकृति कैसी है, किस तरह का गीत, किस तरह का राग है हिंडोल? चंचल, गंभीर, दोनों, इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म, लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो, लग जा गले हे हे। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही बात, क्या हो जाएगा सही उत्तर? गंभीर प्रकृति का है, ठीक है, इसीलिए इसमें ठुमरी नहीं गाई जाती। बहार का थाट क्या हो जाएगा? राग बहार, खमाज, काफी, तोड़ी, भैरवी। जल्दी से फटाफट से बताओ। अब फरमाइशें आ रही हैं, अब मार पड़ेगी, तुम सभी लोग गाते हो, मैं ही क्यों गाऊं अकेले, तुम लोग एक एक करके गा लो जल्दी से। प्रेम, उसके लिए तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत। हाँ मैं समझ रही हूँ प्रिया, आप सभी लोग अपने आप को रोके बैठे हो कैसे भी करके। ये जो संगीत वाले बालक होते हैं ना, ये रोक नहीं पाते अपने आप को। जल्दी से जल्दी से। आकाश, वो तो मैं शायद नहीं सुना पाऊँ इस समय क्योंकि ये मैंने गज़ल सुनी नहीं है। जल्दी से। नहीं अर्जुन, नाइन टेंथ में मुश्किल है। जल्दी से। बहार का थाट क्या हो जाएगा? <coughs> काफी। अगला, हमीर का गायन समय क्या होगा? राग हमीर का गायन समय, दिन का आखिरी प्रहर, रात्रि का प्रथम प्रहर, रात्रि का दूसरा प्रहर, रात्रि का तीसरा प्रहर। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा फटाफट से। हाँ बिल्कुल, जल्दी से। शुभम ने हारमोनियम खोल लिया है। <laughs> सोचिए आप लोग क्या ऐसा किसी और क्लास में कर पाते? नहीं, ये यही संभव है कि आप लोग आ, मतलब वृंदवादन पर उतर आए। जल्दी से। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बताइए जल्दी से क्या होगा। म्यूजिक ऐसा सब्जेक्ट ही है, बिल्कुल सही बात। हमारे पास जो है वो किसी और के पास नहीं है, है कि नहीं? हम्म, ये हमने बहुत गाए वाला भजन ना, बचपन में हमने बहुत गाया ये भजन। सतगुरु मैं तेरी पतंग हवा विच उड़ती जावांगी, साइयां डोर हत्थां छड्डी ना ते कटती जावांगी। बहुत बहुत गाया हमने ये। क्या हो जाएगा सही उत्तर? रात का पहला प्रहर, ठीक है, बी सही उत्तर। अगला, गौड़ सारंग की जाति क्या है? राग गौड़ सारंग की जाति क्या है? संपूर्ण संपूर्ण, वक्र संपूर्ण, औडव औडव, औडव षाडव। गौड़ सारंग तो आप सभी को याद ही होगा, है ना? पा रे सा सा गा रे मा गा पा म ध प पा रे सा। जल्दी से जल्दी से बताइए सभी लोग। हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ओके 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 ओके। चलिए, आज लग रहा है कि आज 90 ही प्रश्न हो पाएंगे हैं, आज 100 नहीं हो पाएंगे। जल्दी से, गौड़ सारंग की जाति क्या हो जाएगी? क्या हो जाएगी गौड़ सारंग की जाति? जल्दी से। वक्र संपूर्ण, इसमें सारे स्वर लगते हैं लेकिन सीधे नहीं लगते। कहते हैं ना कि सीधे एक एक करके एक एक करके सीढ़ियां नहीं चढ़नी है, पहले नीचे उतरना है फिर ऊपर जाना है, फिर नीचे उतरना है फिर ऊपर जाना है, यही है वक्र संपूर्ण। तो बी सही उत्तर। आखिरी प्रश्न करा रही हूं आज का। टारगेट सौ का था लेकिन कोई बात नहीं, नब्बे हो पाए, नब्बे भी कम नहीं है, नब्बे प्रश्न भी बहुत होते हैं, ठीक है। जल्दी से, मारवा की जाति क्या है? मारवा बहुत बेहतरीन राग है, गंभीर है लेकिन आश्रय राग भी आपको पता ही होगा, मारवा थाट भी है। षाडव संपूर्ण, षाडव षाडव, औडव षाडव या औडव औडव, जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी से फटाफट से उत्तर दीजिए। वीरेंद्र एंड में बताऊंगी, अभी ये प्रश्न हो जाने तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कैसे ज्वाइन करना है, ठीक है। हंड्रेड गौरव हो नहीं पाएंगे, समय हो चला है, कोई बात नहीं है, बचे हुए दस प्रश्न हम कल संपूर्ण करेंगे, ठीक है, बेफिक्र रहिए। जल्दी से, जल्दी से जल्दी से। बहुत देर से दर पे आंखें लगी थी, हुजूर आते आते बहुत देर कर दी। जल्दी से। प वर्जित होता है, क्या वर्जित होता है इसमें? प वर्जित होता है, इसलिए इसकी जाति होगी षाडव षाडव। बी सही उत्तर होगा, ठीक है, इसका सही उत्तर होगा बी, ठीक है। चलिए, तो प्रश्न आज हम नब्बे ही रखते हैं, सौ नहीं हो पाएंगे, कोई बात नहीं। अब अंत में आपका दो मिनट से ज़्यादा का समय नहीं लगेगा। बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे हैं कैसे पीजीटी टीजीटी ये वो, बालक इतने दुखी हैं कि पूछिए मत। तो पहले देख ही लेते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक बैच ज्वाइन नहीं किया है, केवल दो दिन बचे हैं, दस तारीख से बैच स्टार्ट है। अब थोड़ा गंभीर हो जाते हैं, बहुत देर हो गई हम लोगों को ऐसे ही मज़े करते हुए, मज़े से प्रश्न करते हुए। थोड़ा सा बात गंभीर है, ध्यान से सुनिएगा। एक तो आप लोग ये वाली गलती बार बार ना करें कि टीजीटी की ज़रूरत है आप पीजीटी वाला बैच ज्वाइन कर रहे हैं, पीजीटी की ज़रूरत है तो टीजीटी वाला बैच ज्वाइन कर रहे हैं, ये वाली गलती प्लीज़ बार बार ना करें। दूसरा बहुत ज़रूरी चीज़ कि केवल दो दिन बचे हैं, अगर आप लोग वाकई गंभीर हैं, और केवल वही बच्चे जो गंभीर हैं, जो बालक मसखोरी करेंगे भैया वो ज्वाइन बिल्कुल ना करें, ठीक है। केवल वही जो वाकई गंभीर हैं, तैयारी करना चाहते हैं, टीजीटी या पीजीटी दोनों में से किसी की भी, या फिर सिक्स टू एट की भी तैयारी कर रहे हैं अदर सब्जेक्ट वाले, ठीक है, तो वो लोग भी अगर तैयारी के लिए गंभीर हैं तो बेसिक से लेके एडवांस तक सारी चीज़ें मैं कराने वाली हूँ। कोई भी किताब लेने की ज़रूरत आप लोगों को नहीं है, क्योंकि मैं ऑलरेडी आप लोगों को तीन ग्रंथ, इसके अलावा राग परिचय, एनआईओएस की किताबें, एनसीईआरटी की किताबें और एससीईआरटी की किताबें, इन सारे चीज़ों का निचोड़ नोट्स के रूप में मैं खुद आपको दूंगी, तो आपको कोई भी किताब लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अब आप बैच को ज्वाइन कैसे करेंगे और इन चीज़ों को कैसे ले पाएंगे वो मैं बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। चलिए एक एक करके देख लेते हैं कि कैसे आप ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले तो क्या करना है, गूगल पर सर्च करेंगे सभी लोग अड्डा टू फोर सेवन, ठीक है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने पहला ही ऑप्शन खुल करके आएगा, इस पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ अड्डा टू फोर सेवन के बराबर में लिखा है ऑल कोर्सेज, इस पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम्स के बराबर में देखिए क्या लिखा है, स्टेट एग्जाम्स। क्योंकि Bihar स्टेट का एग्जाम है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पहला ही ऑप्शन Bihar का है। अब ध्यान दीजिएगा, यहीं पर गलती नहीं करनी है दोबारा किसी भी बच्चे को। अगर टीजीटी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो शिक्षक भर्ती नाइन टू टेंथ, और पीजीटी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो शिक्षक भर्ती इलेवन टू ट्वेल्थ, दोनों के लिए तैयारी कर रहे हैं तो भी बता रही हूँ क्या करना है। मान लीजिए आपको नाइन टेंथ यानी कि टीजीटी की तैयारी करनी है तो कैसे जुड़ेंगे, इस पर क्लिक करके हमारे सामने ऑप्शन आए ये।
अब ध्यान से देखिए, अगर आप तीनों की तैयारी कर रहे हैं, मतलब सिक्स टू एट की भी, नाइन टेंथ की भी, इलेवन ट्वेल्थ की भी, या दो या दो से ज़्यादा की, तो आप महापैक ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। शिक्षक भर्ती का महापैक, उसके लिए आपको अलग अलग बैच ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। एक बैच अठारह सौ उनतालीस का है, दो या दो से ज़्यादा बैच लेंगे तो साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा का पड़ेगा, ये आपको फ़ायदे में रहेगा, ठीक है। अगर आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो ये लिखा है अयाची म्यूजिक टीजीटी नाइन टेंथ, इस पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से खुल के आएगा पेज, ठीक है। अब इस पे लिखा है अयाची 2.0, नाइन टेंथ का बैच है, 500 सीट है, जिसमें कि लगभग लगभग सीट्स भर चुकी हैं। दो दिन का समय, बच्चे बहुत जल्दी कर रहे हैं और जो बच्चे वाकई देर कर रहे हैं वो पछताएंगे बाद में। तो 10 अक्टूबर यानी कि दो दिन बाद स्टार्ट हो रहा है बैच। टाइमिंग, मेरी क्लास की टाइमिंग 6 से 8 रहेंगी, बाकी सारी क्लासेस भी होंगी, पेपर वन की क्लासेस भी होंगी और पेपर टू में जो जनरल सब्जेक्ट है उसकी क्लासेस भी होंगी, ठीक है। तो दोनों क्लासेस आपकी होंगी, छः महीने की वैलिडिटी है। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे। पेपर वन में लैंग्वेज पेपर होता है, इंग्लिश और हिंदी, क्वालिफाइंग नेचर है लेकिन ज़रूरी है दोनों में, ठीक है। इसके अलावा कैसे ज्वाइन करना है वो बता रही हूँ। यहाँ देखिए बाय नाउ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन खुल के आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए, इसको डायरेक्ट कंटिन्यू मत कर लीजिएगा वरना आप लोगों के सीधे दो हज़ार रुपये चले जाएंगे। ऐसे नहीं करना है। यहाँ एंटर कूपन कोड लिखा है, यहाँ आपको मेरा टीचिंग कोड डालने पर वाई सात सौ चालीस अप्लाई करने पर ये अट्ठारह सौ उनतालीस में दिख जाएगा, ठीक है। एक चीज़ और, अगर आप चाहते हैं सौ रुपये लगभग का और फ़ायदा हो जाए तो हो जाएगा। उसके लिए ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा अड्डा टू फोर सेवन का। कौन सा ऐप बताया मैंने? मैंने ऐप का नाम बताया, ध्यान से सुनिएगा। ऐप का नाम है अड्डा टू फोर सेवन, ठीक है। इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा और जैसे आप Bihar सेलेक्ट करेंगे तो उसके बाद आपको ये दिख जाएगा, आपका जो स्टोर होगा वहाँ पर इस ये बैच आप देख सकते हैं, ये भी देख सकते हैं, पीजीटी वाला भी। तो दोनों में से कोई भी बैच आप ज्वाइन करना चाहते हैं, इलेवन ट्वेल्थ के लिए अयाची अलग है, नाइन टेंथ के लिए अलग है, दोनों बैचेज अलग अलग हैं। जिसको जो ज्वाइन करना है वही करिएगा, गलती मत करिएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा। और एक चीज़ और, जो बच्चे दोनों चीज़ों के लिए तैयारी कर रहे हैं, मैं फिर कह रही हूँ, वो अलग अलग बैच दोनों ज्वाइन ना करें, वो महंगे पड़ेंगे आप लोगों को। आप महापैक ज्वाइन कर लीजिए, उसमें सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी, ठीक है। तो ऐसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, मैंने तरीका बता दिया है। एक चीज़ और, अगर आपको तैयारी मेरे साथ जुड़कर करनी है तो बस ध्यान रखिएगा कि आपको टीचिंग कोड इस्तेमाल करना होगा वाई सात सौ चालीस, ठीक है। बाकी इसकी पीडीएफ आप तक पहुंच जाएगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करिएगा, ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम चैनल Bihar Adda247, वहीं पर आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। और पुरानी पीडीएफ जो कि नहीं दिख पा रही है वो मैं दोबारा सेंड कराऊंगी आप लोगों को, वो पीडीएफ भी दोबारा मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए कल मिलेंगे। अच्छा, जनरल पेपर की पढ़ाई, हाँ एक चीज़ और, एक और ज़रूरी चीज़ आप लोगों के लिए जनरल पेपर के लिए एक बात बता रही हूँ। पेपर वन हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज पेपर होने वाला है, बाकी किसी की क्लासेस शुरू नहीं हुई है, लेकिन इंग्लिश की क्लास क्लास जो है आपकी शुरू हो गई। मैं बता रही हूँ कैसे आप ढूंढेंगे।
ध्यान से सुनना सभी लोग। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो भी जनरल पेपर को सीरियस नहीं ले रहे होंगे, लेकिन लेना पड़ेगा और लैंग्वेज पेपर को भी सीरियस लेना पड़ेगा। तो इंग्लिश की क्लास शुरू हो गई तो कम से कम वो लेनी शुरू कर लीजिए आप लोग, ठीक है। मैं बता रही हूँ कैसे यूट्यूब पर क्लास शुरू हुई है और वही आपको पेपर भी पढ़ाने वाले हैं आपका पेड में, ठीक है। इंग्लिश का पेपर वही पढ़ाएंगे आपको। तो कैसे ढूंढेंगे, सबसे पहले यूट्यूब पर जाइएगा, ठीक है। यूट्यूब पर जाएंगे तो आपको सर्च करना है Bihar Adda247। क्या सर्च करेंगे आप? Bihar Adda247। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे आपके सामने चैनल खुल जाएगा, इस पर क्लिक करिएगा और आपको जाना है प्लेलिस्ट में। किस में जाना है? सभी को प्लेलिस्ट में जाना है, ठीक है। लैंग्वेज के लिए मैं बता रही हूँ, लैंग्वेज में हिंदी इंग्लिश दो लैंग्वेज होगी। इंग्लिश की क्लासेस शुरू हो गई हैं तो आप लोग उसको करना शुरू कर दीजिए। यूट्यूब पर हैं और आपको रोज देखनी है सभी बच्चों को, कोई भी बच्चा उसे मिस ना करे, एक भी स्टूडेंट उसे मिस ना करे क्लास को, ठीक है। मिस करेंगे तो आगे दिक्कत होगी, बेहतर है कि थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते रहिए आप लोग। तो सिंटू सर आपको पढ़ाने वाले इंग्लिश आप लोगों को पता ही है पहले से, और नहीं पता है तो मैं एक बार फिर से रिमाइंड करा देती हूँ कि सिंटू सर आपको इंग्लिश पढ़ाएंगे। जो आपका अयाची बैच है उसमें इलेवन ट्वेल्थ दोनों में जनरल पेपर जो है, पेपर वन जो आपका है लैंग्वेज वाला, उसमें इंग्लिश आपको सिंटू सर ही पढ़ाने वाले हैं और उन्होंने यूट्यूब पर आपके लिए क्लास शुरू भी कर दी है। क्या करिएगा, प्लेलिस्ट में जाएंगे, देखिए क्रिएटेड प्लेलिस्ट के नीचे बीपीएससी Bihar शिक्षक भर्ती लिखा है, इस पर क्लासेस देखिए, यहाँ एरो होगा, आगे बढ़ाइएगा। जब आप आगे बढ़ाएंगे तो ये देख रहे हैं बीपीएससी शिक्षक भर्ती 2.0। एक सेकेंड, मैं फिर से बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ये देखिए, ये लिखा है ना टीचर वैकेंसी पीजीटी वाली क्लास है, ये लिखा है सिक्स टू एट। ये शाम को होती हैं क्लासेस। मैं क्लिक करके बता रही हूँ कैसे आप देखेंगे। व्यू प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो आपको ये सारी क्लासेस दिख जाएंगी, ठीक है। शाम को छह बजे सर रोज पढ़ाते हैं, सोमवार से शुक्रवार शाम को छह बजे। ये सिक्स टू एट लिखा है भले ही, लेकिन ये आपके लिए भी है, ठीक है। तो ये सर की पुरानी क्लासेस हैं जो सर अभी तक ले चुके हैं, सारी क्लासेस देख लेना अच्छे से। और सर की क्लास में रोज़ छः बजे याद से आ जाना। जितने भी पेपर अब आगे आते जाएंगे, जो जो क्लासेस शुरू होती जा रही हैं, सभी अटेंड करते रहिए, क्योंकि बीपीएससी अचानक से बम फोड़ेगी सर पे और फिर मौका संभलने का भी नहीं मिलेगा, है ना। तो हम लोगों को जो है बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, धीरे धीरे करके जो क्लासेस आ रही हैं उनको अटेंड करते रहिए। तो इंग्लिश की क्लास शुरू हो गई है, वो आप अटेंड करते रहिएगा शाम को छः बजे, ठीक है, ये इसी चैनल पर Bihar Adda247 पर ही। तो अब मिलेंगे हम कब? कल। कब मिलेंगे? दोपहर एक से शाम के पाँच बजे। टाइम मैं पहले बता चुकी हूँ, फिर बता रही हूँ, टाइम मत भूल जाइएगा, ठीक है। तो चलिए कल मिलते हैं दोपहर एक से पाँच। आप सभी लोगों को शुभ रात्रि।